नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल Aman Prayas Gk Gs में। जैसा कि फ्रेंड्स, आज है आपका 6 जुलाई और 6 जुलाई को आपको बता दूं कि आपका SSC CHSL का कोई भी एग्ज़ाम नहीं है, क्योंकि आज है आपका सैटरडे और सैटरडे और संडे को आपका कोई भी एग्ज़ाम आपका SSC CHSL का नहीं है। ठीक है, तो आज की इस वीडियो में हम लोग देखेंगे उन प्रश्नों को जो प्रश्न आपके एग्ज़ाम में बार-बार रिपीट हो रहे हैं, या उन टॉपिक को देखेंगे जो टॉपिक से आपके एग्ज़ाम में बार-बार प्रश्न आ रहे हैं। ठीक है, तो आज का वीडियो आप लोग पूरा देखिएगा। जिनका SSC CHSL का एग्ज़ाम अगले शिफ्ट में है, आने वाले शिफ्टों में है, या कोई भी एग्ज़ाम आप देने वाले हैं, चाहे एमटीएस का देने वाले हैं या सीजीएल का देने वाले हैं, उन सभी के लिए भी उपयोगी आपका ये वीडियो है। तो आप लोग वीडियो को पूरा देखिएगा। पीडीएफ आपको टेलीग्राम पर मिल जाएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, तो आप लोग जाके ज्वाइन कर लीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज के पहले प्रश्नों से। तो देखिए फ्रेंड्स, आज का जो पहला जो प्रश्न है वह है कि पुडुचेरी के मुख्यमंत्री कौन हैं। ठीक है, तो जैसा कि आप लोग को मालूम होगा कि मुख्यमंत्री और राज्यपाल से आपका हर शिफ्ट में एक प्रश्न आ रहा है, तो उसी में आपका पुडुचेरी का मुख्यमंत्री पूछा गया था, जिसका राइट आंसर था आपका एन रंगास्वामी। ठीक है, तो अभी के इस प्रश्न में हम लोग राज्य के सभी मुख्यमंत्रियों को देखेंगे, तो चलिए देखते हैं। सो फ्रेंड्स, वीडियो में आगे बढ़ते हैं, इससे पहले बात कर लेते हैं टेक्स्ट बुक पर चल रहे HAPPY HOURS SALE के बारे में। इस सेल के दौरान अगर आप इनका येली का टेक्स्ट बुक पासपोर्ट लेते हैं तो आपको मात्र पाँच सौ रुपये में ये पास मिलने वाला है। साथ में कूपन कोड अगर आप APG यूज़ करते हैं तो आपको यहाँ पर बारह परसेंट का एक्स्ट्रा ऑफ मिलेगा, जो कि पहले दस परसेंट मिलता था। ठीक है, यहाँ पर आपको SSC CHSL का जो कि आपके 2025 में एग्जाम होगा उसका तो मॉक टेस्ट और PYQ मिलेगा ही मिलेगा। साथ में आपका सीजीएल का जो एमटीएस का बम्पर वैकेंसी आया है इस बार, उसका भी मॉक टेस्ट और PYQ न्यू पैटर्न पर आधारित यहाँ पर आपको दे दिया गया है, जिस पर आप मॉक टेस्ट लगा सकते हैं, PYQ को सॉल्व कर सकते हैं। साथ में एसएससी के अलावा अगर आप इस बैंकिंग की तैयारी करते हैं या रेलवे का तैयारी करते हैं या आप आपका डिफेंस की तैयारी करते हैं या स्टेट लेवल का कोई एग्जाम उसकी तैयारी करते हैं, जितना भी बड़ा से बड़ा एग्जाम हो, चाहे यूपीएससी हो या छोटा छोटा एग्जाम आपका ग्रुप डी हो, उन सभी एग्जामों का मॉक टेस्ट और PYQ आपको यहाँ पर मिलता है। यहाँ पर लगभग टोटल 800 प्लस एग्जामों का अस्सी हज़ार प्लस मॉक टेस्ट के साथ साथ आपको सत्रह हज़ार प्लस PYQ जो कि मात्र पाँच सौ रुपये में ही दिया जाता है। ठीक है, ये जो हम बात आपको कह रहे हैं कोई भी फालतू बात नहीं कर रहे हैं, इसका कुछ सबूत है जो कि आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। ऐसे तो बहुत सारे एग्जाम है, जैसे एक एग्जाम्पल हम लोग लेते हैं SSC CGL 2023 के अनुरूप। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि टेक्स्ट बुक जो टेस्ट सीरीज आपका क्वेश्चन जो आया था, रियल एग्जाम में क्वेश्चन आया था या नहीं आया था, तो आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। ये टेक्स्ट बुक का दोस्तों आपको फुल मॉक टेस्ट है, जहाँ पर लिखा गया है by which of the following constitutional amendment right right to property has been deleted from the fundamental rights. और ये ही सेम टू सेम क्वेश्चन दोस्तों आपको यहाँ पर आपको देखने को मिला था। ये आपका आंसर की का फोटोकॉपी है, स्क्रीनशॉट है, तो आप यहाँ पर देख सकते हैं। इसी प्रकार और बहुत सारे क्वेश्चन हैं जो कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। गुरु विपिन सिंह के बारे में है जो कि यहाँ पर मॉक टेस्ट में था और आपको यहाँ पर SSC CGL tier two twenty three में देखने को मिला था। ठीक है, उसी प्रकार हर एग्जाम का भी आपको यहाँ पर देखने को मिल जाता है। ठीक है, तो उसके लिए चिंता नहीं लेना है। इसका आपका जो लिंक है डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, साथ में कमेंट सेक्शन में भी पिन किया हुआ रहेगा, तो आपको जाना है, लिंक पर क्लिक करना है, ऐप को डाउनलोड करना है और कूपन कोड आपको APG यूज़ करना है। ठीक है, वहाँ पर आपको बारह परसेंट का एक्स्ट्रा ऑफ मिलेगा। तो चलिए बढ़ते हैं हम लोग वीडियो में आगे।
सो फ्रेंड्स, हम लोग शुरू करते हैं आज के पहले मुख्यमंत्री से, जिनका नाम है श्री एन चंद्रबाबू नायडू, जो कि अभी हाल ही में सबसे न्यूज़ चीफ आपके मुख्यमंत्री हैं, जो कि आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं या आपके टीडीपी के हैं। जैसा कि आप लोग को मालूम होगा, आपका जब अठारहवीं लोकसभा का चुनाव हो रहा था उस समय आपका आंध्र प्रदेश का भी चुनाव हुआ था और आंध्र प्रदेश में इनकी पार्टी है जो कि बहुमत में आई थी और अपनी सरकार बनाई है और मुख्यमंत्री आपके श्री एन चंद्रबाबू नायडू हैं। इसके अलावा अरुणाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री आपके श्री पेमा खांडू, असम के मुख्यमंत्री आपके श्री हिमंत बिस्वा शर्मा जी हैं। इसके अलावा बिहार के मुख्यमंत्री हैं श्री नीतीश कुमार। छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री की बात करते हैं तो श्री विष्णु देवराय शाह हैं। इसके अलावा दिल्ली जो कि राजधानी राज्य राजधानी है, राज्य क्षेत्र है, जहाँ के मुख्यमंत्री श्री अरविंद केजरीवाल हैं। और पुडुचेरी जो कि आपका एक यूटी है और दिल्ली जो कि आपका यूटी है, तो पुडुचेरी का पूछा गया है तो दिल्ली का भी पूछा जाएगा। गोवा की बात करते हैं तो प्रमोद सावंत वहाँ के मुख्यमंत्री हैं। गुजरात के भूपेंद्र सिंह पटेल, हरियाणा के मुख्यमंत्री श्री नायब सिंह सैनी जी हैं। हिमाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री आपके सुखविंदर सिंह सुक्खू है, एक बार प्रश्न बन गया था। शिव प्रताप शुक्ला के बारे में, शिव प्रताप शुक्ला कहाँ के गवर्नर हैं तो हिमाचल प्रदेश के थे, तो मुख्यमंत्री नहीं पूछा गया है तो याद रखिएगा। झारखंड के मुख्यमंत्री आपके यहाँ पर श्री चंपई सोरेन हैं, लेकिन आपको बता दें कि कल ही के डेट में, आज आपका छः है, ठीक है, तो चार अप्रैल को या सॉरी पाँच अप्रैल को जो भी दो जो भी दिन हो, ठीक है, चंपई सोरेन की जगह अब यहाँ के जो मुख्यमंत्री बने हैं वो बने हैं आपका हेमंत सोरेन, ठीक है। यहाँ का थोड़ा सा आपको कहानी अगर ना मालूम है तो हम बता दें कि हेमंत जो सोरेन है आपका कुछ दिन पहले ही, यानी कि डेढ़ सौ एक सौ पैंतालीस दिन पहले आपका इनको सीबीआई के द्वारा गिरफ्तार, सॉरी ईडी के द्वारा गिरफ्तार किया गया था और उसी समय हेमंत सोरेन ने आपका मुख्यमंत्री के पद से इस्तीफा दे दिया था। उसके बाद आपके चंपई सोरेन के मुख्य चंपई सोरेन को मुख्यमंत्री बनाया गया था, लेकिन बाद में अभी आजकल के दिनों में ही हेमंत सोरेन को आपको सुप्रीम कोर्ट के द्वारा बेल दे दिया गया है, सॉरी हाई कोर्ट के द्वारा, ठीक है। तो बेल देने के बाद ही तुरंत आपके जो फिर झारखंड के मुख्यमंत्री बने हैं वो आपके वापस से हेमंत सोरेन ही बन गए हैं। तो इसको यहाँ पर सुधार कर लीजिएगा, पीडीएफ को हम करके भेज देंगे। यहाँ पर आपका हेमंत सोरेन इसका राइट आंसर होगा। कर्नाटक के मुख्यमंत्री आपके श्री सिद्धारमैया इसका राइट आंसर होगा। केरल के मुख्यमंत्री आपके श्री पिनरई विजयन हो गए। मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री श्री श्री मोहन यादव होंगे। महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री श्री एकनाथ शिंदे। मणिपुर के मुख्यमंत्री हैं श्री एन बीरेन्द्र सिंह। इसके अलावा मेघालय के मुख्यमंत्री कॉनराड संगमा, मिजोरम के मुख्यमंत्री श्री लाल दुहोमा, नागालैंड के मुख्यमंत्री श्री नेफियू रियो, उड़ीसा के मुख्यमंत्री श्री मोहन चंद्र मांझी हैं, ये भी अभी हाल ही में बने हैं। इनका भी कुछ कहानी है, जैसा कि आपको मालूम होगा कि उड़ीसा के पहले जो मुख्यमंत्री हुआ करते थे नवीन पटनायक, जो कि बीजू जनता दल से संबंधित है, तो बीजू पटनायक जो कि 24 साल से मुख्यमंत्री थे, ठीक है, 24 साल से मुख्यमंत्री थे लगातार, लेकिन इस बार के चुनाव में इनके पार्टी को हार का सामना करना पड़ा और बीजेपी वहाँ पर बहुमत में आई और वहाँ के वहाँ बीजेपी जो अपना मुख्यमंत्री है वो उनको बनाया श्री मोहन चरण मांझी को। तो ये भी याद रखना है। साथ में नवीन पटनायक के विषय में याद रखना है कि नवीन पटनायक है जो कि देश में दूसरे सबसे ज़्यादा ज़्यादा दिन तक रहने वाले मुख्यमंत्री हैं, ठीक है। फर्स्ट पर आपका सिक्किम के मुख्यमंत्री थे पाम चाल, कुछ नाम ऐसे याद तो हमको नहीं आ रहा है, ठीक है, तो वो थे। इसके बाद आपके नवीन पटनायक जी हैं। पुडुचेरी के मुख्यमंत्री आज आपसे पूछा ही गया था श्री एन रंगास्वामी। पंजाब के मुख्यमंत्री श्री भगवंत सिंह मान हैं। भगवंत सिंह मान के विषय में बता दें कि ये आपका आप पार्टी के ही, आप पार्टी के नेता हैं। आप पार्टी का सरकार पंजाब में है और साथ में आपका दिल्ली में भी है। तो दिल्ली में दो राज्यों में, भारत के दो राज्यों में आप पार्टी की सरकार है और वहाँ के मुख्यमंत्री पंजाब के पहले भगवंत सिंह मान, दिल्ली के अरविंद केजरीवाल, राजस्थान के मुख्यमंत्री श्री भजन लाल शर्मा जी हैं, सिक्किम के मुख्यमंत्री गोले साहब हैं, पी एस गोले, तमिलनाडु के मुख्यमंत्री श्री एम के स्टालिन, तेलंगाना के मुख्यमंत्री की बात करते हैं तो श्री रेवंत रेड्डी, इसके अलावा त्रिपुरा के मुख्यमंत्री डॉक्टर मनिक शाह, आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं श्री योगी आदित्यनाथ, इसके अलावा आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री श्री पुष्कर सिंह धामी और पश्चिम बंगाल के मुख्यमंत्री सुश्री ममता बनर्जी। सुश्री ममता बनर्जी के विषय में आपको बता दें कि जितना भी नाम आप यहाँ पर देखे होंगे सभी आपके पुरुष हैं, लेकिन ये आपके जो सुश्री ममता बनर्जी हैं ये आपके एकमात्र महिला आपके मुख्यमंत्री हैं जो कि पश्चिम बंगाल के हैं, तो इसको भी याद रखना है। चलिए हम लोग बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर।
हुआ है कि फौजियों को समर्पित गीत संदेशे आते हैं को किसने लिखा है। जैसा ये कि आप लोग बॉर्डर फिल्म देखे होंगे तो आपको एक गीत सुनाई देता होगा, गाना सुनाई देता होगा, संदेशे आते हैं संदेशे जाते हैं, तो ये गीत हो जो कि आपको किसने लिखा है ये आपके एग्जाम में पूछा गया था, तो इसका जो राइट आंसर है वो दोस्तों आपका हो जाएगा जावेद अख्तर। ठीक है, संदेशे आते हैं को उन्नीस सौ संतानवे की जेपी दत्ता के द्वारा निर्देशित फिल्म बॉर्डर का एक देशभक्ति गीत है, इसे जावेद अख्तर के द्वारा लिखा गया है। अनु मलिक ने संगीत दिया है और रूप कुमार राठौर और सोनू निगम ने इसे गाया है। यह गीत भारतीय सैनिक के दर्द को बयां करता है और फिल्म की सफलता के कारणों में से एक यह गीत भी था। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे दिया गया है, हरित क्रांति, नीली क्रांति और श्वेत क्रांति, पीली क्रांति और स्वर्णिम क्रांति क्या है। यानी कि चार क्रांति का नाम आपसे दिया गया था, नीली, श्वेत, पीली और गोल्डन क्रांति, और चारों को आपको मिलान करना था। तो चलिए देखते हैं इन सभी क्रांतियों का संबंध किससे है। तो पहले हम लोग नीली क्रांति की बात करते हैं। तो नीली क्रांति का जो संबंध है वो दोस्तों आपका समुद्री मछली और उत्पादन को बढ़ावा देने के लिए ये क्रांति को शुरू किया गया था और इस क्रांति के जो जनक है हीरालाल चौधरी और डॉक्टर अरुण कुमार कृष्णन है। ठीक है, उसके बाद है आपका श्वेत क्रांति। श्वेत क्रांति की बात करते हैं तो इसे ऑपरेशन फ्लड के नाम से भी जाना ए, जाना जाता है और दूध के उत्पादन में इसने दूध के उत्पादन को वृद्धि करने के लिए क्रांति को शुरू किया गया था और भारत में वर्गीस कुरियन जो है श्वेत क्रांति के जनक के रूप में जाने जाते हैं। तीसरा है आपका पीली क्रांति। पीली क्रांति की बात करते हैं तो उन्नीस सौ छियासी से सतासी में यह क्रांति आपका शुरू हुआ और खाद्य तेलों विशेषकर सरसों तिल के उत्पादन को बढ़ावा देने के लिए या आत्मनिर्भरता प्राप्त की जा सके उसके लिए क्रांति को शुरू किया गया था। और सेम पित्रोदा को व्यापक रूप से पीली क्रांति का जनक भी माना जाता है। ठीक है, अगला है आपका स्वर्णिम क्रांति, जिसे कि गोल्डन क्रांति के नाम से जानते हैं। यह क्रांति आपका शहद उत्पादन और बागवानी से जुड़ा हुआ था। यह और प्रमुख भारत की प्रमुख कृषि क्रांतियों का एक घटक है और निरपक टूटेज को भारत की स्वर्णिम क्रांति का जनक माना जाता है। ठीक है, इसको भी याद रखिएगा। साथ में हरित क्रांति को भी याद रखना है, जो कि बहुत ही फेमस क्रांति है। 1950 और 60 के दशक में ये क्रांति को शुरू किया गया था, कृषि उत्पादकता को बढ़ाया जा सके और इसके जनक के रूप में एम एस स्वामीनाथन को जाना जाता है भारत में, लेकिन विश्व में पूछेगा तो नॉर्मन ब्लॉक को जाना जाता है, तो इस बात को भी याद रखना है। ये सभी आपसे एग्जाम में पूछा गया था। साथ में भारत में कुछ क्रांतियां हुए हैं, जैसे कि हम लोग शॉर्ट फॉर्म में देखें तो एक आपका हुआ सदाबहार क्रांति, जिसके जनक आपके कौन है कौन नहीं है उसको आप लोग पढ़ लीजिएगा। हम बता देते हैं कि इसका संबंध किससे था। सदाबहार क्रांति का संबंध था प्रौद्योगिकी विकास और पारिस्थितिकी सिद्धांत का एकीकरण करने के लिए। प्रोटीन क्रांति भी हुआ उच्च उत्पादन को बढ़ावा देने के लिए। पीली क्रांति तिलहन। काली क्रांति की बात करेंगे तो पेट्रोल, ऐसा मानिए कि पेट्रोल काला होता है तो काली क्रांति से आपको याद रखना है। नीली क्रांति से मछली उत्पादन को याद रखना है, मछली आपका होता है समुद्र में, समुद्र का पानी नीला होता है तो इसको याद रखना है। भूरी क्रांति की बात करते हैं तो चमड़ा, कोको और गैर पारंपरिक उत्पाद से संबंधित भूरी क्रांति है। मान लीजिए कि चमड़ा आपका भूरा होता है तो उससे आप लोग याद रखिएगा भूरी क्रांति। इसके अलावा फाइबर क्रांति की बात करते हैं तो जूट उत्पादन से आपका था स्वर्णिम फाइबर क्रांति। स्वर्ण क्रांति आपका फल शहद उत्पादन से संबंधित था। ग्रे ग्रे क्रांति आपका उर्वरक से था। गुलाबी क्रांति आपका प्याज से था। रजत क्रांति का उत्पादन आपका अंडा से था। सिल्वर फाइबर क्रांति का उत्पादन आपका कपास से था। लाल क्रांति आपका टमाटर और मांस उत्पादन से था। गोल क्रांति आपका आलू से था, आलू भी गोल होता है इसके लिए गोल क्रांति भी किया गया था। हरित क्रांति आपका कृषि उत्पादन से था। श्वेत क्रांति आपका दूध से था, दूध भी गोल होता है और इसके लिए आपका क्रांति भी किया गया था, तो श्वेत क्रांति ही किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि the grand man of India के नाम से किसे किसे जाना जाता है। हाँ, मुझे मालूम है कि ये आपका क्वेश्चन नहीं आया था, आपका क्वेश्चन आपका आया था कि वल्लभ पटेल, ए, सरदार वल्लभ भाई पटेल का उपनाम क्या है, तो इन्हें लौह पुरुष के नाम से जाना जाता है। तो यही प्रश्न आपका बना था कि लौह पुरुष के नाम से किसे जाना जाता है, तो इसका राइट आंसर सरदार वल्लभ भाई पटेल होगा। ठीक है, बल, सरदार वल्लभ भाई पटेल का पहले नाम वल्लभ भाई पटेल ही था, लेकिन बाद में सरदार लगा। सरदार लगा था आपका उन्नीस सौ अट्ठाईस का जो बारदोली सत्याग्रह हुआ था उसके दौरान लगा था। इन सत्याग्रह का जो नेतृत्व किए थे वो आपके सरदार वल्लभ भाई पटेल ने किए थे और यहाँ की महिलाओं ने वल्लभ भाई पटेल को सरदार की उपाधि है जो कि दिया था और लौह पुरुष के नाम से इन्हें जाना जाता है। साथ में भारत का बिस्मार्क के नाम से भी इन्हें जाना जाता है। बिस्मार्क है जो कि आपका जर्मनी का एक राजा हुआ जो कि पूरे बिस्मार्क को एक किया। उसी प्रकार भारत में आप लोग जानते होंगे जब आपका आज़ादी हुआ था उस समय बहुत सारे प्रांत में बटे हुए थे, तो सभी भारत को एकीकरण आपके किए थे वल्लभ भाई पटेल ने, इसलिए इसको इनको भारत का बिस्मार्क कहा जाता है। साथ में अगर ग्रैंड ओल्ड मैन ऑफ इंडिया के नाम से पूछेगा तो इसका राइट आंसर आपका दादा भाई नौरोजी होगा। दादा भाई नौरोजी को भारतीय अर्थशास्त्र का जनक, भारत में ड्रेन थ्योरी के प्रस्तावक के रूप में और भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के सह संस्थापक के रूप में जाना जाता है। इसके अलावा ये पहला व्यक्ति थे जिन्हें राष्ट्रीय आय की गणना किया है। इसके अलावा सर्वेंट ऑफ इंडिया सोसाइटी के संस्थापक की बात आएंगी तो इसका राइट आंसर गोपाल कृष्ण गोखले होगा। इसके अलावा बाल गंगाधर तिलक की बात करते हैं तो लोकमान्य के नाम से इन्हें जाना जाता है और भारतीय शांति का जनक भी इन्हें कहा जाता है, जो कि सर वैलेंटाइन चिरोल के द्वारा इन्हें इनको कहा गया था। साथ में इनके द्वारा समाचार पत्र को भी शुरू किया गया था, मराठा केसरी आदि। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है वह है कि लोक नृत्य तेरह ताली भारत के निम्नलिखित में से किस राज्य से संबंधित है? यानी कि तेरह ताली की बात करेंगे तो इसका राइट आंसर आपका राजस्थान होगा। तेरह ताली राजस्थान का प्रसिद्ध लोक नृत्य है, यह कामर जनजाति के द्वारा किया जाता है और तेरह ताल प्रदर्शन करते हुए महिलाएं हैं जो कि भूमि पर बैठती है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं तो वो पूछा गया कि प्रकाश का जो तरंगदैर्ध्य की सीमा होती है जिसे मनुष्य क्या मनुष्य देख सकता है तो सीमा क्या है? तो इसका राइट आंसर 400 से लेकर 700 नैनोमीटर मीटर इसका राइट आंसर है। दृश्यमान स्पेक्ट्रम विद्युत चुंबकीय स्पेक्ट्रम का वह भाग है जो मानव आंख को दिखाई देता है। तरंगदैर्ध्य की इस श्रेणी में विद्युत चुंबकीय विकिरण को दृश्यमान प्रकाश या केवल प्रकाश कहा जा कहा जाता है और एक समान मानव आंख लगभग 400 से लेकर 700 नैनोमीटर तक तरंगदैर्ध्य पर प्रतिक्रिया करेगी। अगला क्वेश्चन पूछा गया कि प्रतिस्पर्धा संशोधन अधिनियम 2023 को राष्ट्रपति के द्वारा कब हस्ताक्षरित किया गया था या राष्ट्रपति का सहमति कब मिला था? तो इसका राइट आंसर आपका डेट पूछा गया था तो 11 अप्रैल 2023 इसका आपका राइट आंसर था, जो कि आपके ऑप्शन में भी दिया गया था। प्रतिस्पर्धा संशोधन अधिनियम 2023 को अप्रैल 2023 में संसद के द्वारा पारित किया गया था और 11/4/2023 को राष्ट्रपति की सहमति मिल गई थी। इसके अलावा लोकसभा के लोकसभा में मार्च 2023 को आपका ये पारित किया गया था और विधेयक को पारित किया गया था। अप्रैल 2023 में राष्ट्रपति की स्वीकृति मिलने के बाद ये विधेयक आपका अधिनियम बन गया। ठीक है, इसके अलावा नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया वर्तमान में यूपीएससी के अध्यक्ष कौन है? थर्ड सीट में भी पूछा गया था ये क्वेश्चन सेम टू सेम, जिसका राइट आंसर आपका डॉक्टर मनोज सोनी है। डॉक्टर मनोज सोनी वर्तमान में यूपीएससी के अध्यक्ष हैं। पाँच अप्रैल दो हज़ार बाईस को इन्होंने पदभार संभाला था प्रदीप कुमार जोशी के स्थान पर, तो इसको भी याद रखिएगा। इसके अलावा नेक्स्ट क्वेश्चन जो पूछा गया नरोरा परमाणु शक्ति केंद्र कहाँ स्थित है? तो नरोरा परमाणु जो शक्ति केंद्र है वह आपका उत्तर प्रदेश में स्थित है। सात परमाणु संयंत्र को तो आपको याद ही रखना है, जहां से प्रश्न आपके एग्जाम में आते हैं, तो सात में से एक तो आपका नरोरा हो गया जो कि गुजरात में सॉरी उत्तर प्रदेश में है। दूसरा आपका काकरापार है जो कि आपका गुजरात में है। बस याद रखिए कहाँ पर है तो गुजरात में है। इसके अलावा कलपक्कम जो कि तमिलनाडु में है, नरोरा उत्तर प्रदेश में है, कैगा जो कि कर्नाटक में है, राजस्थान में आप राजस्थान में है राजस्थान परमाणु बिजली घर। इसके अलावा तारापुर है जो कि महाराष्ट्र में है और कुंडनकुलम परमाणु ऊर्जा आपका है जो कि तमिलनाडु में है। कोई जरूरी नहीं है आपका इसका स्थापना वर्ष याद रखने का, बस आपको कहाँ पर है याद रखना है, सात है, सात को ही याद रखना है, उससे ज़्यादा याद नहीं रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पूछा गया कि which planet has a day for sixteen hour, यानी कि किस ग्रह का जो दिन है सोलह घंटे का होता है। तो राइट आंसर आपका नेपच्यून होगा। नेपच्यून पर एक दिन लगभग सोलह घंटे का होता है, जिस प्रकार पृथ्वी पर एक दिन आपका चौबीस घंटा का होता है। नेपच्यून को एक चक्कर लगाने पर एक चक्कर लगाने में वाला समय है और नेपच्यून सूर्य के चारों ओर परिक्रमा, पूरी परिक्रमा नेपच्यून के समय में एक वर्ष लगभग एक सौ पैंसठ वर्ष में पूरा करता है। यानी पृथ्वी दिन की बात करेंगे तो 60,190 दिन, ठीक है। उसी प्रकार कुछ और प्लानिट का डे लेंथ देखें तो नेपच्यून का तो 16 आवर है, यूरेनस का आपका 17 घंटा है, सैटर्न का आपका 11 घंटा है, जुपिटर का आपका 10 घंटा है, मार्स का आपका 25 घंटा है, अर्थ का 24 घंटा है, वेनस की बात करते हैं तो 5832 घंटा है और मरकरी की बात करते हैं तो 1408 घंटा है, ठीक है। इन सभी को याद रखिएगा, नेपच्यून का पूछा गया है तो और सभी का पूछा ही जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि who decides statutory liquidity rate, यानी कि एसएलआर को कौन निर्धारित करता है? तो राइट आंसर आपका आरबीआई होगा, यानी कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया, जिसके वर्तमान में अध्यक्ष आपके शशिकांत दास हैं, तो इसका राइट आंसर होगा। स्टेचुरी लिक्विडिटी रेशियो की बात करते हैं, जिसे हिंदी में हम लोग वैधानिक तरलता अनुपात कहते हैं और शॉर्ट फॉर्म में एसएलआर कहते हैं। यह एसएलआर आखिरकार है क्या? तो यह आपका जमा राशि है, वो जमा राशि का वो न्यूनतम प्रतिशत है जिस जिसे वाणिज्यिक बैंक को तरल नकदी, सोना या अन्य प्रतिभूतियों के रूप में बनाए रखना होता है। यहाँ पर वाणिज्यिक बैंक वाणिज्यिक बैंक की बात करते हैं तो जो बैंक आपका है एसबीआई है, पीएनबी यानी कि आरबीआई को, आरबीआई का आपका केंद्रीय बैंक है, उसके छुड़ा के जो भी बैंक होगा वो ज़्यादातर आपका सब वाणिज्यिक बैंक ही होगा। उसको एक न्यूनतम उसमें जितना मतलब मान लीजिए कि एसबीआई एक बैंक है तो उसमें जितना भी पास पैसा होगा उसका एक न्यूनतम प्रतिशत, यानी कि मान लीजिए एसएलआर आपका पाँच परसेंट आरबीआई के द्वारा निर्धारित किया गया है तो वो पाँच परसेंट जो है एसबीआई को नकदी में, सोना में या अन्य प्रतिभूतियों के रूप में रखना होगा। यह मूल रूप से आरक्षित आवश्यकता है जिसे बैंकों से ग्राहकों को ऋण देने से पहले रखने की अपेक्षा की जाती है और एसएलआर आरबीआई के द्वारा तय किया जाता है। यह भारत में ऋण वृद्धि पर नियंत्रण का एक रूप है, ठीक है। अगर मान लीजिए एसएलआर नहीं होगा तो जितना बैंक आपका, जितना पैसा बैंक में आएगा वो सभी तो वो सभी को लोन ही दे देगा, तो बैंक में आखिरकार बचेगा क्या? बैंक तो आपका दिवालिया हो जाएगा। इस कारण आपका जो स्टेचुरी लिक्विडिटी रेशियो है उसको बनाए रखना आपका जरूरी होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बेल्स का संबंध किस खेल से है? तो बेल्स के संबंध की बात करेंगे तो इसका राइट आंसर क्रिकेट होगा। क्रिकेट, बेल्स क्रिकेट के खेल में बेल एक विकेट बनाने का तीन स्टंप के शीर्ष पर रखी गई दो छोटी छड़ियों में एक है, ठीक है। आप लोग क्रिकेट देखते होंगे, ये आपका स्टंप हुआ, स्टंप के ऊपर दो आपका बेल्स रखा जाता है, ठीक है। यही दोस्तों आपका जो बेल्स है वही आपका पूछा गया था, ठीक है। बाकी क्रिकेट से संबंधित अन्य शब्दावलियों के बारे में हमने फर्स्ट शिफ्ट के वीडियो में ही डिस्कस कर दिया है। सभी शब्दावली क्रिकेट से जितने भी बने हैं, जहां से आपको वाइड बॉल not out का आपका प्रश्न आया था। अगला है पश्चिमी जो चक्रवात चक्रवाती विक्षोभ है जो कि आपका कहाँ पर उत्पन्न होता है? तो राइट आंसर दोस्तों आपका मेडिटेरियन सी यानी कि भूमध्य सागर इसका राइट आंसर होगा। पश्चिमी जो चक्रवात है विमोद विक्षोभ है जो कि भूमध्य सागर से उत्पन्न होने वाला निम्न दाब प्रणाली है। उपोष्णकटिबंधीय पश्चिमी जेट धाराओं के प्रभाव में यह पवन प्रणाली भारत पहुंचती है और वर्षा का कारण बनती है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया कि उच्च न्यायालय के द्वारा कौन सा रिट जारी की जाती है जब उसे लगता है कि निचली अदालत उसके अधिकार क्षेत्र से बाहर जा रही है? तो राइट आंसर आपका निषेध यानी कि प्रोहिबिशन होगा जो कि आपका जारी किया जाता है। रिट मौलिक अधिकार को परिवर्तन के लिए संवैधानिक उपचार है। आर्टिकल 32 के तहत आपका सुप्रीम कोर्ट जारी करता है और निषेध एक उच्च न्यायालय के द्वारा जारी किया जाता है यदि उसे लगता है कि निचली अदालत पर अपने अधिकार क्षेत्र से बाहर जा रहा है। पांच प्रकार का रिट जारी किया जाता है। निषेध हो गया, बंदी, प्रतीक्षक, प्रत्यक्षीकरण हो गया, मेंडमस हो गया, सेटी और ही होगा, ठीक है, तो आप लोग देखिएगा। अगला है गुजरात में मकर संक्रांति किस नाम से जाना जाता है? तो राइट आंसर आपका होगा उत्तरायण, जो कि आपका ऑप्शन में भी दिया गया था। मकर संक्रांति को गुजरात में उत्तरायण के रूप में जाना जाता है। ये दो दिनों तक मनाया जाता है, पहला दिन उत्तरायण और अगले दिन वासी उत्तरायण, यानी कि बासी उत्तरायण। गुजरात में मकर संक्रांति के दिन आकाश पतंगों से भर जाता है, क्योंकि लोग अपने छतों पर उत्तरायण का पूरे दो दिन का आनंद लेते हैं। और आपको बता दें कि ये मकर संक्रांति एक ऐसा त्यौहार है, ठीक है, तो जिसका अलग अलग राज्यों में अलग अलग नाम है, यानी कि 26 राज्यों में ये त्यौहार बनता है और 16 नामों के साथ बनता है। तो उसको हम लोग ध्यानपूर्वक देखें तो कश्मीर में शिशुर क्रांति के नाम से, सॉरी शिशुर संक्रांति के नाम से, हिमाचल प्रदेश में माघ साजी के नाम से, पंजाब, चंडीगढ़ और हरियाणा में लोहड़ी के नाम से, उत्तराखंड में उत्तरायणी और घूतिया तैयार के नाम से, गुजरात में उत्तरायण पर्व, कर्नाटक में मकर संक्रमण, केरल में मकर बिलक्कू, मणिपुर में कंग शिब्बू। इसके अलावा मकर संक्रांति कहाँ कहाँ, तो मध्य प्रदेश में, छत्तीसगढ़ में, गुजरात में, हाँ, उत्तर प्रदेश में, बिहार में, जम्मू में, दिल्ली में, अरुणाचल प्रदेश में मकर संक्रांति का मकर संक्रांति ही नाम है। झारखंड में टुसु पर्व के नाम से, उड़ीसा में मकर चौला के नाम से, पश्चिम बंगाल त्रिपुरा में पोप संक्रांति के नाम से, असम मेघालय मिजोरम में माघ बिहू के नाम से, आंध्र प्रदेश तेलंगाना में भोगी पंडुगाई के नाम से, तमिलनाडु में पोंगल के नाम से, तो इसको भी याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया कि मांडो महोत्सव निम्नलिखित में से किस राज्य में मनाया जाता है? तो मांडो महोत्सव की बात करते हैं तो राइट आंसर आपका होगा गोवा। मांडो महोत्सव आपका एक सुंदर नृत्य प्रदर्शन है जो कि गोवा में मनाया जाता है। बाकी यहाँ मांडो नृत्य के, मांडो महोत्सव के संबंध में कुछ पॉइंट्स है तो उसको भी आप लोग देखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया बास्केटबॉल में कितने खिलाड़ी होते हैं? तो बास्केटबॉल में आपका होता है पाँच खिलाड़ी। तो बास्केटबॉल एक खेल में दो टीमों के साथ खेला जाता है, जिस पर जिसमें प्रत्येक टीम के पाँच खिलाड़ी का एक समय कोर्ट पर होते हैं, अर्थात एक समय में दस खिलाड़ी खेलते हैं। जिस प्रकार क्रिकेट में ग्यारह खिलाड़ी खेलते हैं, उसी प्रकार बास्केटबॉल में पाँच खिलाड़ी रहता है। हॉकी में ग्यारह है, क्रिकेट में ग्यारह है, कबड्डी में ग्यारह है, ठीक है, तो इसको याद रखिएगा। आपका ये खो खो में सात है और कबड्डी में सात है, ठीक है, तो इसको भी याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया कि निम्नलिखित में से किस तारीख को हिंदी को भारतीय संघ की आधिकारिक भाषा के रूप में अपनाया गया था? राइट आंसर 14 सितंबर 1949 हो जाएगा। हिंदी को राजभाषा का दर्जा 14 सितंबर उन्नीस सौ उनचास के दिन मिला था। तब से हर साल हिंदी दिवस के तौर पर मनाया जाता है। जो देश के कार्यालयों व राजकाज में प्रयोग की जाती है वो राजभाषा कहलाती है। संविधान की धारा 343 आई के अंतर्गत हिंदी को संघ की राजभाषा के रूप में स्वीकार किया गया है। देवनागरी को लिपि, देवनागरी लिपि को मान्यता भी दिया गया है, ठीक है। और बता दें कि 22 अप्रैल उन्नीस सौ सैंतालीस को जो आपका राष्ट्रीय ध्वज है उसको मान्यता मिला था।
है कि रऊफ एक लोक नृत्य है, जैसा कि आप लोग को मालूम होगा। तो आपसे पूछा गया था कि वो कौन सा राज्य से जुड़ा हुआ है, तो इसका राइट आंसर आपका जम्मू कश्मीर होगा। रऊफ जो लोक नृत्य है आपका जम्मू कश्मीर से जुड़ा हुआ है, जो कश्मीर घाटी में महिलाओं के द्वारा किया जाता है। इसके अलावा इस लोक नृत्य में रंगीन वेशभूषा में महिलाएं दो पंक्तियां बनाती हैं और एक दूसरे के सामने खड़ी होकर नृत्य करती हैं। इसके अलावा इसमें मुख्य रूप से पैरों का इस्तेमाल किया जाता है, जिसे स्थानीय भाषा में चक्री भी कहा जाता है, ठीक है, तो ये आपसे पूछा गया था। इसके अलावा
और सभी राज्यों के लोक नृत्य को देखें जो कि यहाँ पर आपका चार्ट दिया गया है। तो मैन मेन को हम लोग देखेंगे जो जो आपके एग्जाम में अभी तक पूछा गया है या आगे पूछा जा सकता है, सभी को हम लोग नहीं देखेंगे। जैसा कि आंध्र प्रदेश से आप लोग को मालूम होगा कुचिपुड़ी एक शास्त्रीय नृत्य है। इसके अलावा बिलासनी नाट्यम को याद रखिएगा, आंध्र नाट्यम को याद मत रखिए क्योंकि जब भी पूछा जाएगा आंध्र तो आंध्र प्रदेश तो मारिएगा ही। भावा कल्पम याद रखिएगा, बिना नाट्यम याद रखिएगा, दप्पू याद रखिएगा, तपेता, गुल्लू, लंबाडी, ढिमसा, कोलाट्टम और बोट्टा बमलू याद रखिएगा। असम से दोस्तों आपको बिहू को याद रखना है, बिहू के अलावा आपका बगरुम्बा को याद रखना है और आपको ये क्या याद रखना है तो आपको नट पूजा को याद रखना है, ठीक है। बिहार से आपको क्या याद रखना है तो बिहार से आपको जाट जटिन याद रखना है और आपको विदेशी याद रखना है, ठीक है, याद रखिएगा। गुजरात से बात करते हैं तो गुजरात से आपको गरबा याद रखना है और डांडिया और टिपानी, ठीक है, ये कल पूछा गया था आपका फोर्थ शिफ्ट में पूछा गया था टिपानी को, तो टिपानी को भी याद रख लेना है, ठीक है, भवाई को भी याद रखना है। हरियाणा की बात करते हैं तो झूमर है, फाग है, डफ है, धमाल है, लूर है, गुगा है, खोर है, उगागोर है, ये गुगा नवमी कल पूछा गया था, ठीक है। हिमाचल प्रदेश में आपका है झोरा है, झाली है, छाड़ी है, धमन है, छपेली है, महासू है, नाटी है, दांगी है, उसको याद रखना है। जम्मू कश्मीर से जैसा कि रफ पूछा गया है, इकत पूछा जा सकता है, मंडस पूछा जा सकता है, कुड दंडी नाच पूछा जा सकता है और दमाली पूछा जा सकता है। उसी प्रकार कर्नाटक की बात करते हैं तो कर्नाटक का यक्षगान है जो कि पूछा गया है पहले। इसके अलावा हुतरी है, सुग्गी है, कुनिथा है, करगा है, लंबी है, ये सभी आपका कर्नाटक का है। केरल की बात करते हैं तो केरल से तो एक दो शास्त्रीय नृत्य है, कथकली हो गया और आपका मोहिनीअट्टम हो गया। इसके अलावा ओटम थुलाल है को याद रखना है। महाराष्ट्र की बात करते हैं तो महाराष्ट्र से दोस्तों आपको लंबानी को याद रखना है, नक्टा को याद रखना है, कोली को याद रखना है और आपको गफा को याद रखना है। और इसी से दोस्तों आपको उड़ीसा जो कि शास्त्रीय नृत्य है, इसके अलावा सावरी, इसके अलावा आपका धुमारा है, पेंका है, मुनारी है को याद रखना है। छऊ भी आपका उड़ीसा का है, मयूर मुख्य रूप से मयूरभंज छऊ इसका नाम है, तो इसको याद रखना है। पश्चिम बंगाल से काठी हो गया, गंभीरा हो गया, इसके अलावा डाली जात्रा, बाउल, बाउल याद रखिएगा इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा गंभीरा कोई भी इंपॉर्टेंट है, ठीक है, इसको याद रखिएगा। पंजाब से भांगड़ा हो गया, गिद्दा हो गया, भांगड़ा और गिद्दा दोनों एक ही नृत्य हैं, बस भांगड़ा है जो कि पुरुषों के द्वारा किया जाता है और गिद्दा है जो कि आपका महिलाओं के द्वारा। इसके अलावा धमन हो गया, भांड हो गया। राजस्थान से आपका घूमर हो गया, चक्री हो गया, गणगौर हो गया, झूलन लीला हो गया, झूमा हो गया। इसके अलावा कालबेलिया को याद रखना है। तमिलनाडु से भरतनाट्यम जो कि एक आपका लोक नृत्य नहीं तो शास्त्रीय नृत्य है। इसके अलावा कवाड़ी, कुम्मी और कोलाट्टम को याद रखना है। उत्तर प्रदेश से नौटंकी, रासलीला, कजरी, झोला, छपेरी, जैता को याद रखना है। उत्तराखंड से गढ़वाली को, कुमायूनी को, कजरी को, झोरा को, रासलीला को, छपेली को याद रखना है, ठीक है। उसी प्रकार गोवा की बात करते हैं तो गोवा से फुगड़ी को याद रखिएगा, देखनी को याद रखिएगा, तरंगमेल को याद रखिएगा, घोड़े मोदनी को याद रखिएगा, ठीक है। इसके अलावा गोप को याद रखिएगा। पीडीएफ में आपको सब दिया जाएगा, उसको वहाँ वहाँ से भी आप लोग पढ़ लीजिएगा। मध्य प्रदेश की बात करते हैं तो जवारा जवारा मध्य प्रदेश का लोक नृत्य मटकी हो गया, खड़ा नाच हो गया, फुलपट्टी हो गया। इसके अलावा गिड्डा नाच, गिड्डा गिरदा नृत्य हो गया, सिलालारकी हो गया, ठीक है, सेल बधोनी हो गया। छत्तीसगढ़ से गोड़मारिया, पंथी, राउत नाच, पंडवानी को याद रखना है। झारखंड से आपको क्या याद रखिएगा तो झारखंड से आपको
डोमकच, इसके अलावा मुंडारी, सरहुल, फगुआ, पाइका, ठीक है, मर्दाना, जननी, अग्नि, झूमर, ये सब आपका झारखंड का है। अरुणाचल प्रदेश से भुइया को याद रखिए, चलो को याद रखिए, वांचो, इसके अलावा पोपीर और बारदोछम को याद रखिएगा। मणिपुर से डोल चोलम थांगटा, मणिपुर का आपका यहाँ का ये मार्शल आर्ट है। इसके अलावा लाइहरोवा पुंग चोलम है आपका। इसके अलावा खम्बा थाइबी है और नुपा डांस है, रासलीला है, इसको याद रखना है। मेघालय से का साध सुख माइनसिम को याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। नोकरेम को याद रखिएगा, लाहो को याद रखना है। मिजोरम की बात करते हैं तो मिजोरम से चिराव नृत्य हो गया, खुल्लम हो गया। इसके अलावा आपका क्या हो गया भाई, तो लंगलम हो गया। नागालैंड से आपको रंगमा को, बम्बी डांस को, इसके अलावा बेम्बू डांस के बाद आपका एक है गेंथी गलीम, इसके अलावा सुइरोलियंस को याद रखना है। त्रिपुरा से होजगिरी को मात्र याद रखिएगा बस, और कुछ नहीं याद रखना है, ठीक है। इसके अलावा सिक्किम से चूफाट डांस को याद रखना है, सिकमारी को याद रखना है, शिंडी नाच को याद रखना है, ठीक है, और मारुनी डांस को याद रखना है। लक्षद्वीप से लावा, कोलक ए, कोलकली और परिचकली को याद रखना है, ठीक है। तो इन सभी को आप याद रखिएगा, ये सभी लोक नृत्य बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। हम लोग वीडियो में आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया कि दिल्ली सल्तनत का पहला वंश कौन सा था। तो दिल्ली सल्तनत का पहला वंश की बात करते हैं तो उसका राइट आंसर इलवारी वंश या ममलुक राजवंश या गुलाम वंश, तीनों एक ही का नाम है। बारह सौ छः में कुतुबुद्दीन ऐबक के द्वारा इसका स्थापना किया गया था, जो कि बारह सौ नब्बे तक है चला था। और कुतुबुद्दीन कुतुबुद्दीन ऐबक ये आपका दिल्ली सल्तनत का पहला शासक था, जो कि बारह सौ छः से बारह सौ दस तक शासन किया था। ऐबक का जन्म तुर्कमेनिस्तान में हुआ था और ये तुर्क जनजाति का था। ऐबक ने कुरान पढ़ना भी सीख लिया था, जिसके कारण ऐबक को कुरान खान के रूप में जाना जाता था, ठीक है। तो ये तो आपका हो गया कुतुबुद्दीन ऐबक के बारे में। इसके अलावा कुतुबुद्दीन ऐबक के बाद आपका शम्सुद्दीन इल्तुतमिश शासक बना बारह सौ ग्यारह से बारह सौ छत्तीस के बीच में। इसके बीच आपका बहराम शाह भी कुछ दिन के लिए, कुछ महीना के लिए शासक बना था। इसके अलावा रजिया बेगम हो गई, रजिया सुल्तान, जिसे बारह सौ छत्तीस में इल्तुतमिश की बेटी हुई और दिल्ली सल्तनत की पहली महिला शासिका हुई और आपका अंतिम भी हुई, ठीक है, जो कि बारह सौ चालीस तक शासन की थी। इसके अलावा बहराम शाह हो गया, मसूद शाह हो गया, नसरुद्दीन महमूद हो गया, गयासुद्दीन बलबन हो गया, बारह सौ छत्तीस से बारह सौ सतासी तक शासक बनता है। कैकुबाद आपका अंतिम शासक था गुलाम वंश का, जो कि बारह सौ सतासी से बारह सौ नब्बे तक शासन करता है, ठीक है, इसको भी याद रखना है। तो ममलुक राजवंश या गुलाम वंश के बारे में हम लोग देख लिए हैं। अब हम लोग दूसरा राजवंश था आपका दिल्ली सल्तनत का खिलजी वंश, जो कि बारह सौ नब्बे से तेरह सौ बीस तक शासन किया था और खिलजी वंश का स्थापना जलाउद्दीन खिलजी ने किया था। अलाउद्दीन खिलजी इसका प्रमुख शासक था, ठीक है, इसको भी याद रखना है। इसके बाद आपका तीसरा आता है तुगलक वंश, जो कि दिल्ली सल्तनत का था, तेरह सौ बीस में स्थापना होता है गयासुद्दीन तुगलक के द्वारा, चौदह सौ चौदह तक आपका चलता है। तैमूर लंग का हमला तेरह सौ उनचालीस में आपका तुगलक वंश के शासन में ही होता है, ठीक है। इसके बाद चौथा राजवंश था आपका वह सैयद वंश, जो कि चौदह चौदह से चौदह सौ इक्यावन तक आपका शासन किया है और खिज्र खां के द्वारा इसका स्थापना किया गया था। अगला है लोधी वंश, जो कि पचमा राजवंश था और अंतिम था, जो कि चौदह सौ इक्यावन से बारह सौ छब्बीस तक शासन किया था और
पंद्रह छब्बीस तक शासन किया था और पंद्रह छब्बीस में पानीपत की पहली लड़ाई हुआ था बाबर के साथ, इसमें इब्राहिम लोदी जो कि अंतिम शासक था उसका मृत्यु हो गया था और बाबर ने भारत में मुगल समाज का स्थापना किया था, ठीक है, इसको भी याद रखना है। और बहलोल लोदी आपका लोधी वंश का पहला शासक था, यह स्थापना इसी ने किया था, ठीक है, तो इसको भी आप लोग याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया कि वर्ष 2011 में भारत का जनसंख्या घनत्व कितना है, तो वर्ष 2011 की बात करते हैं तो भारत का जनसंख्या घनत्व आपका तीन सौ बिरासी व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर है, तो इसका राइट आंसर होगा, यानी कि एक, एक वर्ग किलोमीटर में आपका तीन सौ बिरासी लोग हैं जो कि रहते हैं, ठीक है। इसके अलावा भारत का जनगणना हर दस साल के बाद होता है और जनगणना दो हज़ार ग्यारह है जो कि भारत के महापंजीयक जनगणना आयुक्त के द्वारा किया गया था और ये आपका दो हज़ार ग्यारह का जनगणना पंद्रहवीं जनगणना था, लेकिन स्वतंत्रता के बाद आपका सतवीं जनगणना है। इसके अलावा श्री एस श्री ची सी चंद्रमौली आपका भारतीय दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के आयुक्त और महापंजीयक हैं। इसके अलावा पंद्रहवीं जनगणना दो चरण में आपका आयोजित आयोजित हुआ था, मकान सूचीकरण और जनसंख्या गणना, इसको भी आप लोग याद रखिएगा, ये भी प्रश्न आपके एग्जाम में बार बार पूछा जाता है, ठीक है। इसके अलावा नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया glucose react with with acetic anhydride to form, ठीक है, ये पूछा गया था, तो इसका राइट आंसर पेंटा एसीटेट होगा, जिसका आप लोग यहाँ पर रिएक्शन भी दे सकते हैं। जो ग्लूकोज है एसिटिक एनहाइड्राइड से आपका रिएक्शन कर रहा है और आपका पेंटा एसिलेट ग्लूकोज जो कि बन रहा है, ठीक है, तो उसको भी याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका जनगणना से तीन क्वेश्चन आया था, जिसमें से दो क्वेश्चन तो मिल पाए हैं, एक क्वेश्चन नहीं मिला है। तो दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के अनुसार भारत के किस राज्य में लिंगानुपात सबसे कम है पूछा गया था। लिंगानुपात का मतलब होता है प्रति एक हज़ार एक हज़ार पुरुष पर महिलाओं की संख्या को ही हम लोग लिंगानुपात के नाम से है जो कि जानते हैं, ठीक है, तो इसको भी याद रखना है। सबसे कम हरियाणा का है, सबसे ज़्यादा की बात करेंगे तो ये आपका केरल का है, तो सबसे कम और सबसे ज़्यादा भी याद रखना है और भारत का भी लिंगानुपात साथ साथ याद रखना है, ठीक है। तो हरियाणा का लिंगानुपात है, इसके अलावा केरल का लिंगानुपात एक हज़ार महिला पुरुषों पर एक हज़ार चौरासी है, तो इसको भी याद रखना है। साथ में दो हज़ार ग्यारह में भारत की ए, भारत का लिंगानुपात की बात करते हैं तो नौ सौ तैंतालीस है। जब भारत का आपसे क्या पूछा गया अभी अभी क्या पूछा गया है, जब आपसे अभी पूछा गया था घनत्व तो लिंगानुपात भी पूछा जा सकता है, इसमें कोई दो राय नहीं है, तो आपको याद रखना ही होगा, ठीक है। इसके अलावा नेक्स्ट क्वेश्चन जो पूछा गया है आपका यूनिक क्वेश्चन पूछा गया था, अभी तक के तीन चार एग्जामों में ये क्वेश्चन तो पूछा नहीं गया था, लेकिन हालांकि ये भी आपका पी वाई क्यू से ही आया था, S S C J exam में पूछा गया था पिछले साल, ठीक है। वो क्वेश्चन है कि the first past and sorry the first past the post system, यानी कि फास्ट पोस्ट द प्रणाली है जो कि इलेक्शन में यूज किया जाता है, इंडियन संविधान में ये आपका है, तो किस देश से बोरो किया गया था, तो इसका राइट आंसर आपका ब्रिटिश होगा, ठीक है। Fast first past the post का मतलब है एक सरल बहुलता बहुलता मतदान प्रणाली है जिसका उपयोग एकल सदस्यीय निर्वाचन क्षेत्र में उम्मीदवार को चुनने के लिए किया जाता है। यह आपका यूनाइटेड किंगडम, कनाडा, भारत जैसे देशों में व्यापक रूप से इस्तेमाल किया जाने वाला चुनावी प्रणाली है और ये जो भारत ही आपका ब्रिटिश संविधान से है जो कि लिया था, ठीक है, तो इसको भी याद रखिएगा।
इसके अलावा दुनिया भर में चुनाव जो है आपका मुख्यतः दो प्रकार, दो चुनाव की दो प्रणाली है, एक आपका बहुलवादी है, एक आपका समानुपातिक है, ठीक है। तो बहुलवादी जिसे कि हम लोग first past the post system के नाम जानते हैं, और आपके सर ये जो आपका है समान समानुपातिक प्रतिनिधित्व प्रणाली जो कि प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन सिस्टम है, ठीक है। तो इसमें बहुलवादी इंडिया से है, तो बहुलवादी को हम लोग थोड़ा सा देख लेते हैं आखिरकार ये है क्या। तो बहुलवादी प्रणाली ऐसी व्यवस्था है जिसमें जिस प्रत्याशी को अन्य सभी प्रत्याशियों से अधिक मत मिलते हैं उसे ही निर्वाचित घोषित है जो कि किया जाता है, ठीक है। तो ये आपका है। इसके अलावा भी है, इसके अलावा है साधारण भाषा में कहें तो इस विधि को जो सबसे आगे है वही जीत जाते हैं, और अर्थात प्रत्या प्रतीकात्मक तौर पर चुनावी रूप दौड़ रेस में जो प्रत्याशी अन्य प्रत्याशियों के मुकाबले सबसे पहले फिनिशिंग पॉइंट पर पहुंचता है, ठीक है, वही विजयी होता है, ठीक है। इसको भी याद रखना है। बाकी बहुलवादी और समानुपातिक प्रतिनिधित्व में क्या अंतर है यहाँ पर आपको दिया गया है, थोड़ा सा देखें तो बहुलवादी इस पद्धति में पूरे देश को छोटी छोटी भौगोलिक राजनीतिक इकाइयों में बांट दिया जाता है, जिसे निर्वाचन क्षेत्र या साधारण सीटों में सीट कहा जाता है, जो कि आपका भारत में है, ठीक है। देखते होंगे लोकसभा क्षेत्र अलग है, विधानसभा क्षेत्र अलग है, ठीक है। इसके अलावा समूह समानुपातिक वाला में क्या होता है तो किसी बड़े भौगोलिक क्षेत्र को एक ही निर्वाचन क्षेत्र मान लिया जाता है, कभी-कभी पूरे देश को ही एक निर्वाचन क्षेत्र मान लिया जाता है। हर निर्वाचन क्षेत्र में केवल एक प्रतिनिधि चुना जाता है बहुलवादी में। इसके अलावा ये समानुपातिक में एक निर्वाचन क्षेत्र से कई प्रतिनिधि प्रतिनिधि चुने जा सकते हैं, ठीक है, उसी प्रकार है। और ये है कि उदाहरण के तौर पर यूनाइटेड किंगडम, ब्रिटेन, भारत में आपका बहुलवादी है, इसराइल, नीदरलैंड, अर्जेंटीना, पुर्तगाल में आपका क्या है तो समान समानुपातिक प्रतिनिधित्व है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि दीपा कर्माकर कौन से ओलंपिक में भाग लेने वाली पहली महिला जिम्नास्ट बनी थी? तो दीपा कर्माकर की बात करते हैं तो जो दीपा कर्माकर है वो दीपा कर्माकर की बात करते हैं तो ये आपका 2016 के ग्रीष्म ग्रीष्मकालीन ओलंपिक में है जो कि भाग ली थी, और ये भारत की पहली महिला जिम्नास्ट है जो कि बनी थी। हालांकि वो चौथे स्थान पर रही थी, कोई भी पदक नहीं जीत पाई थी। और इनका संबंध आपका त्रिपुरा राज्य से है, तो ये भी याद रखना है, राज्य भी पूछा जाता है। और दो सोलह का जो ग्रीष्मकालीन ओलंपिक है रियो डी जेनेरियो, ठीक है, में हुआ था, जिसे रियो डी जेनेरियो कहाँ पर है तो ये आपका ब्राज़ील में है। इसके अलावा दीपा जो कर्माकर है अभी हाल ही में जिम्नास्टिक चैंपियनशिप दो चौबीस में महिला वर्ल्ड व्यक्तिगत फाइनल में स्वर्ण पदक है जो कि जीती हैं, जो कि आपका ताशकंद उज्बेकिस्तान में हुआ था। इसके अलावा दीपा को दो सोलह में आपका राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार जो कि अब मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार हो गया है वो भी दिया गया है। और 2017 में भारत के चौथी सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार पद्मश्री से भी सम्मानित किया जा चुका है, ठीक है, तो इसको भी याद रखिएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के बढ़ते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया कर्नाटक के मुख्यमंत्री से रिलेटेड पूछा गया था। क्वेश्चन आपका ये था कि कर्नाटक के किस मुख्यमंत्री को भी कर्नाटक के किस पूर्व मुख्यमंत्री को ये आपका पद्मश्री अवार्ड 2023 में दिया गया था, ये आपसे पूछा गया है, ठीक है। तो बात करते हैं
तो इसका राइट आंसर आपका एम एस कृष्णा था, ठीक है, तो इसको भी देखिएगा। इसके अलावा कर्नाटक के अभी वर्तमान में नए मुख्यमंत्री हैं सिद्धारमैया, और कर्नाटक के राज्यपाल जो कि तीन से चार बार अभी तक पूछा जा चुका है, जो कि थावरचंद गहलोत हैं, तो इसको भी आप याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि संगीता संगीता शंकर कौन से वाद्य यंत्र से संबंधित है? तो संगीता शंकर की बात करते हैं तो वायलिन वादक है, तो राइट आंसर वायलिन होगा। ये आपका जो एन राजम है, एन राजम जो कि प्रसिद्ध वायलिन वादक है, उनकी बेटी है, ठीक है। और ये जो संगीता शंकर है, इनका जन्म बारह अगस्त उन्नीस सौ पैंसठ को वाराणसी में हुआ था और भारतीय शास्त्रीय वायलिन वादक है जो हिंदुस्तानी शास्त्रीय संगीत और फ्यूजन संगीत प्रस्तुत करती है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया कि अमित शाह के पास गृह मंत्रालय के अलावा कौन सा मंत्रालय है, ठीक है। दो हज़ार तेईस मार्च के अकॉर्डिंग पूछा गया था, तो right answer ministry of cooperation यानी कि सहकारिता मंत्रालय होगा, ठीक है। हमको हमने आपको बार बार बताया है कि अमित शाह के पास दो मंत्रालय है, गृह मंत्रालय के अलावा आपका सहकारिता मंत्री भी है, तो इसको भी याद रखना है। यह आपका हालांकि सत्रहवीं लोकसभा के अकॉर्डिंग पूछा गया था, अठारहवीं लोकसभा के अकॉर्डिंग अगर पूछा जाता है तो ये भी इसका राइट आंसर यही होगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया कि किसी परिपथ में विद्युत धारा के प्रवाह की दिशा ज्ञात करने के लिए किस उपकरण का प्रयोग किया जाता है, तो इसका राइट आंसर आपका गैल्वेनोमीटर होगा। गैल्वेनोमीटर एक ऐसा उपकरण है जो विद्युत परिपथ में बहुत छोटी विद्युत धाराओं का पता लगा सकता है और माप सकता है, ठीक है। इसके अलावा अगर आपसे पूछा जाता कि विद्युत धारा को किसके द्वारा मापा जाता है, तो विद्युत धारा को आपका एम्पियर के द्वारा मापा जाता है। एम्पियर में दृष्ट या प्रत्यावर्ती विद्युत धारा को मापने के लिए एक मीटर का उपकरण है। इसके अलावा मीटर धारा मानों की एक विस्तृत श्रृंखला को माप सकता है, क्योंकि उच्च मानों पर मीटर तंत्र के माध्यम से वर्तमान का केवल एक छोटा सा हिस्सा निर्देशित होता है। इसके अलावा बात करेंगे बैरोमीटर, तो बैरोमीटर से हम लोग मापते हैं वायुमंडलीय दाब को मापते हैं, और एनेमोमीटर से हम लोग बल और हवा की दिशाओं का वेग मापते हैं। इसी से बात करते हैं तो कार्डियोग्राफ पर रिकॉर्ड किए गए हृदय की गति को ट्रेस किया जाता है। ये जी आपका मस्तिष्क से संबंधित है, मस्तिष्क का माप रिकॉर्ड करता है। पैथोमीटर आपका सागर की गहराई नापता है। हाइड्रोमीटर की बात करते हैं तो तरल पदार्थ का अपेक्षित घनत्व मापता है। आर्द्रता मीटर की बात करते हैं तो आर्द्रता का स्तर मापता है। माइक्रोमीटर की बात करते हैं तो दूरिया ये कौन मापता है। पेरिस्कोप की बात करते हैं तो समुद्र तल से ऊपर की वस्तु को देखने के लिए मापता है। पायरोमीटर की बात करते हैं तो बहुत उच्च तापमान को ये मापता है। रडार की बात करते हैं तो रडार तरंगों के माध्यम से एक आने वाले हवाई जहाज की दिशा और सीमा का ये संसूचन है। सोनार से हम लोग जल के नीचे वस्तु का सूचन मापते हैं। रक्तदाब मीटर से हम लोग रक्तदाब मापते हैं। इसके अलावा वेंचुरी मीटर से हम लोग तरल पदार्थ की प्रवाह की दर मापते हैं। वर्नियर से हम लोग पैमाने का छोटा उपखंड मापते हैं। विभाव बी मीटर से हम लोग दो बिंदुओं के बीच एक विद्युत विभवांतर मापते हैं। वाट मीटर से हम लोग एक विद्युत परिपथ की शक्ति मापते हैं। तो इसको आप लोग देखिएगा एक बार पढ़कर। अगला है कि राष्ट्रपति, राज्यपाल और राज्य प्रमुखों का संरक्षण से संबंधित अनुच्छेद कौन सा है? तो राइट आंसर आपका अनुच्छेद तीन सौ इकसठ होगा। भारत संविधान के भाग उन्नीस में अनुच्छेद तीन सौ इकसठ को रखा गया है और भारत में तीन सौ इकसठ के तहत राष्ट्रपति, राज्यपाल और राज्य प्रमुखों को उनके पद के दौरान अदालती कार्रवाई से विशेष संरक्षण मिलता है और राष्ट्रपति और राज्यपाल के पास विशेषाधिकार है जो उन्हें उनके पद के दौरान कार्य के दौरान उत्पन्न होने वाले दायित्वों से सुरक्षा प्रदान करता है। इन पदों पर बैठा व्यक्ति अपने पद के कार्यकाल के दौरान न्यायालयीय प्रक्रिया से सुरक्षित होता है। यही आपका पूछा गया था, तो देखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया कि कबड्डी में जब रेडर है जो कि अपने विरोधियों को छूता है तो उसे क्या कहा जाता है? ये कौन सा क्वेश्चन हुआ? रेडर जब आप यहाँ पर लिखे दिए तो रेडर को क्या कहा जाएगा? तो रेडर रेड कहा जाता है। रेड के दौरान आक्रमणकारी टीम का कोई भी एक खिलाड़ी जिसे रेडर कहा जाता है, कबड्डी शब्द का उच्चारण करते हुए दूसरी टीम के हाफ में प्रवेश करता है, जिसे कैटिंग भी कहा जाता है, ठीक है, इसको भी याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया आपसे कि खेलो इंडिया पैरा गेम्स 2023 का शुभंकर क्या है? तो खेलो इंडिया पैरा गेम्स 2023 जो कि दिल्ली में पहली बार हुआ था 2023 में, उसका शुभंकर था आपका उज्ज्वला। उज्ज्वला एक गुरैया है जो कि अनावरण खेलो इंडिया पैरा गेम्स 2023 के आधिकारिक शुभंकर के रूप में नामित हुआ था। इसके अलावा यह छोटी गुरैया दिल्ली का गौरव का प्रतीक है और इसकी विशेषता दृढ़ संकल्प सहानुभूति को दर्शाता है। खेलो इंडिया पैरा गेम्स 2023 के शुभंकर के रूप में उज्ज्वला अटूट मानवीय भावना का स्मरण करती है और शक्ति और विविधता को बतलाती है। इसके अलावा प्रथम खेलो इंडिया पैरा गेम्स 10 दिसंबर से लेकर 17 दिसंबर 2023 तक नई दिल्ली में आयोजित है, जो कि किया गया था। तो इसको भी आप लोग याद रखिएगा, ये भी प्रश्न आपके एग्जाम में पूछा गया था। एक क्वेश्चन आपसे और पूछा गया था कि when was air transport nationalise, ठीक है, तो एयर जो ट्रांसपोर्ट है वो आपका नेशनलाइज हुआ था आपका 1953 में, तो राइट आंसर आपका उन्नीस सौ तिरपन होगा, ठीक है, नाइनटीन नाइनटीन फिफ्टी थ्री में आपका नेशनलाइज हो गया था एयरलाइंस कॉर्पोरेशन, ठीक है। तो
नेक्स्ट क्वेश्चन आया कि कौन सा शब्द आपका क्रिकेट से संबंधित है भाई? तो क्रिकेट से संबंधित शब्द कौन सा है? तो वाइड दिया गया था ऑप्शन में, नॉट आउट दिया गया था, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। इसके अलावा क्रिकेट में उपयोग किए जाने वाले शब्द की बात करते हैं तो मेडन ओवर आप लोग जानते होंगे, फॉलो ऑन है, रबर है, असज है। इसके अलावा कैच हो गया, bowl, stump out, run out, LBW, hit wicket, not out, no ball, wide ball, dead ball, overthrow, bye, leg, cover, drive, ठीक है। इसके अलावा लेट कट, इसके अलावा हुक, ग्लैंस, स्ट्रोक, इसके अलावा spot, pull, six, follow through, turn, googly, spin, yorker, bouncer, hattrick, round the wicket, over the wicket, seamer, boundary line, slip, square leg, दौड़ने वाला, cover, gully, long on, slip point, mid wicket, mid on, forward short leg, deep mid wicket, ठीक है। ये सभी आपका क्रिकेट में उपयोग किए जाने वाले शब्द है, तो इन सभी को याद रखिएगा। यहीं से जो भी आपके शब्द पूछ, पूछे जाएंगे क्रिकेट से, तो यहीं से पूछे जाएंगे, ठीक है फ्रेंड्स। तो चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपका मौलिक कर्तव्य से आया था। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका मौलिक कर्तव्य से आया था, ठीक है। तो तीन क्वेश्चन शायद आपके मौलिक कर्तव्य से देखने को मिले थे, जिसमें से पहला क्वेश्चन था कि मौलिक कर्तव्य को किस वर्ष में भारत के संविधान में जोड़ा गया था भाई? तो इसका राइट आंसर आपका उन्नीस सौ छिहत्तर होगा। कौन से संविधान संशोधन के तहत? तो बयालीसवां संविधान संशोधन के तहत, ठीक है। तो इसका राइट आंसर होगा। इसके अलावा अगर आपसे पूछा जाता है कि बयालीसवें संविधान संशोधन के तहत कितने मौलिक कर्तव्य जोड़े गए थे, तो इसका राइट आंसर आपका दस होगा। इसमें एक नया भाग जोड़ा गया था चार का क और अनुच्छेद जोड़ा गया था इक्यावन का क, ठीक है। इसमें दस मौलिक कर्तव्य को जोड़ा गया था। बाद में 2002 में 86वां संविधान संशोधन के द्वारा एक और मौलिक कर्तव्य जोड़ा गया था। एक क्वेश्चन आपका यही बना था कि आपका ग्यारहवां मौलिक कर्तव्य कौन से संविधान संशोधन के तहत है जो कि जोड़ा गया था, ठीक है। तो ये आपका दिया गया था, ठीक है। और ये आपका शायद स्टेटमेंट दिया गया था जिसमें से आपका ये स्टेटमेंट आपका गलत सही था। और भारतीय संविधान की बात करते हैं तो सोवियत संघ यानी कि यूएसएसआर से ये आपका मौलिक कर्तव्य का प्रावधान लिया गया था।
और याद रखिए कि किस समिति की सिफारिश पर, तो यहाँ पर लिखा नहीं है, तो स्वर्ण सिंह समिति के सिफारिश पर जोड़ा गया था। और स्वर्ण सिंह ने आठ ही मौलिक कर्तव्य को जोड़े जाने का सुझाव है जो कि दिया था, लेकिन बाद में इंदिरा गांधी ने दस मौलिक कर्तव्य जोड़ा था, तो इसको भी याद रखना है। और ये जो बयालीसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर है उसको लघु संविधान के रूप में जाना जाता है, तो इसको भी याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया भाई एयरपोर्ट से कि एयरपोर्ट का आपको मिलान करने के लिए आया था, ठीक है। तो यहाँ पर तो बारह तेरह एयरपोर्ट ही है, तो उन सभी को मिलान करना है। तो चलिए हम लोग बारह तेरह एयरपोर्ट को देख लेते हैं, बाकी आप ऑप्शन बताइएगा कौन कौन सा एयरपोर्ट आपको दिया गया था, ठीक है। देखिए यहाँ पर आपका एक कांडला एयरपोर्ट है भाई। कांडला एयरपोर्ट कहाँ पड़ता है, तो ये मैप आपका गुजरात का है, यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं। मैचिंग करना है तो गुजरात से मैचिंग कर लीजिएगा। दो एयरपोर्ट आपका मुंबई में है, एक आपका मुंबई एयरपोर्ट है, एक आपका जवाहरलाल नेहरू एयरपोर्ट है। जवाहरलाल नेहरू एयरपोर्ट को ही आपका नाना सावा एयरपोर्ट के नाम से जाना जाता है। ये दोस्तों आपका कहाँ पर पड़ता है, ये आपका पड़ता है मुंबई में, तो मुंबई यानी कि महाराष्ट्र में, तो आप यहाँ पर महाराष्ट्र इसको मिलान कर सकते हैं। एक आपका है मरमुगांव पोर्ट। मरमुगांव पोर्ट की बात करते हैं तो ये आपका छोटा छोटा लाल है, ये कहाँ पड़ता है, तो ये पड़ता है आपका गोवा में, तो इसको भी याद रखिएगा। एक आपका है मैंगलोर पोर्ट और आपका पानामरू पोर्ट, ठीक है। तो मैंगलोर पोर्ट या मैंगलोर पोर्ट या पामलोर पोर्ट की बात करते हैं तो ये पड़ता है दोस्तों आपका केरला में, तो इसको केरला से मिलान करना था। कोचीन एयरपोर्ट है आपका, कोचीन एयरपोर्ट की बात करते हैं तो कोचीन एयरपोर्ट कहाँ पड़ता है, तो कोचीन एयरपोर्ट ये भी दोस्तों आपका पड़ता है कहाँ, तो ये भी आपका केरला में ही पड़ता है। तो एक आपका है तूतीकोरन पोर्ट, आपका ये पड़ता है तमिलनाडु में, तो तूतीकोरन को तमिलनाडु से मिलान करना था। चेन्नई एयरपोर्ट की बात करते हैं तो ये भी तमिलनाडु में, और एन्नोर एयरपोर्ट की बात करते हैं तो ये भी तमिलनाडु में। विशाखापट्टनम एयरपोर्ट की बात करते हैं तो ये दोस्तों आपका आंध्र प्रदेश में, ठीक है, विशाखापट्टनम विशाखा विशाखा विशाखापट्टनम। और पारादीप एयरपोर्ट की बात करते हैं उड़ीसा में। कोलकाता एयरपोर्ट की बात करते हैं तो कोलकाता में, तो इसका राइट आंसर कोलकाता होगा, तो इसको भी याद रखिएगा। इसके अलावा यहाँ पर शायद थोड़ा सा मिस्टेक हो गया है, ये जो मैंगलोर जो पोर्ट है, ये जो आपका ये मैंगलोर जो पोर्ट है वो दोस्तों आपका कहाँ पड़ता है, थोड़ा सा यहाँ मिस्टेक हो गया, ये आपका कर्नाटक में पड़ता है, तो इसको कर्नाटक से मिलान करना था, इसको सही कीजिएगा, ठीक है। एक आपका पोर्ट ब्लेयर एयरपोर्ट है जो कि आपका अंडमान निकोबार द्वीप समूह में पड़ता है, ठीक है, तो इसको भी याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया कि किस दो भारतीय राज्य की साक्षरता दर सबसे कम है 2011 के जनगणना के अनुसार, जिसमें से बिहार और अरुणाचल प्रदेश का ऑप्शन आपको दिया गया था, तो राइट आंसर आपका अरुणाचल प्रदेश और बिहार हो जाएगा, ठीक है। और अरुणाचल बिहार का सबसे कम है, उसके बाद आपका अरुणाचल प्रदेश का है, तो इसको भी याद रखिएगा। बिहार का साक्षरता दर आपका 63.8% है और आपका sixty seven point sixty seven percent आपका अरुणाचल प्रदेश का है, दूसरे स्थान पर है। तीसरा स्थान की बात करते हैं तो राजस्थान है तीसरा स्थान पर, ठीक है। और बात करते हैं साक्षरता की परिभाषा का, तो साक्षरता का जो परिभाषा होता है उसको भी याद रखिएगा। सात वर्ष से अधिक आयु के व्यक्ति को निरक्षर माना जाता है, जो भी पढ़ना लिखना नहीं जानता हो, पढ़ना लिखना जानता हो तो साक्षर माना जाता है। और सबसे ज़्यादा साक्षरता वाला राज्य आपका केरल है, तो इसको भी याद रखिएगा, केरल में साक्षरता दर सबसे ज़्यादा है, ठीक है, और सबसे कम बिहार का है।
इसके बाद बात करते हैं पिंजोरा हेरिटेज फेस्टिवल किस साल मनाया जाता है, तो पिंजोरा हेरिटेज फेस्टिवल की बात करते हैं तो इसका राइट आंसर आपका हरियाणा होगा। हरियाणा पर्यटन विभाग हर साल पिंजौर गार्डन में बैसाखी मेला यानी कि अप्रैल में, आम मेला जुलाई में और पिंजौर हेरिटेज फेस्टिवल नवंबर दिसंबर का आयोजन करता है। पिंजौर मेला उत्सव आपका वर्ष 2006 में शुरू हुआ था। हर साल यादवरिंद गार्डन गार्डन जो भारत के सबसे पुराने और साथ ही सबसे अच्छी तरह से बनाए रखने वाला मुगल मुगल गार्डन में से एक प्रसिद्ध है, ठीक है, तो इसको भी याद रखिएगा। इसके अलावा ये जो पिंजौरा गार्डन है इसको बाबर ने बनवाया था। अगला है कि बंकिम चंद्र चटर्जी उपन्यास आनंद मठ में निम्नलिखित में से किसका उल्लेख है, तो इसका राइट आंसर आपका सन्यासी विद्रोह हो, हो जाएगा, ठीक है। बंकिम चंद्र चटर्जी ने उपन्यास आनंद मठ में सोलह से 1800 तक सन्यासी के विद्रोह का उल्लेख किया है। यह एक नागरिक विद्रोह था। बंगाल के बीच स्थापित किसानों और सेना से निकाले गए सैनिकों का नेतृत्व धार्मिक भिक्षुओं और बेदखल जमींदारों ने किया था, ठीक है, तो इसको भी याद रखना है भाई। और इसी में आपका जो वंदे मातरम जो गीत है, राष्ट्रीय गीत है, यही उपन्यास से लिया गया है। अगला है संयुक्ता पानीग्रही भारत के डैश प्रसिद्ध लेखक है, ठीक है, नर्तकी है, तो इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा ओडिसी, ठीक है। संयुक्ता पानीग्रही की बात करते हैं तो इसका राइट आंसर क्या होगा दोस्तों, तो आपका ओडिसी शास्त्रीय नृत्य होगा, ठीक है, तो ओडिसी नृत्यंगना है। इनको उन्नीस सौ छिहत्तर में पद्म उन्नीस सौ छिहत्तर में पद्मश्री, उन्नीस सौ पचहत्तर में संगीत नाटक एकेडमी अवार्ड से सम्मानित किया गया था। इसके बाद बात करते हैं तो उनकी मृत्यु के बाद उनके पति रघुनाथ पानीग्रही ने उनके नाम पर उन्नीस सौ निन्यानवे में संयुक्ता पानीग्रही मेमोरियल ट्रस्ट नाम से एक ट्रस्ट का गठन किया, जिसने ओडिसी नृत्य को बढ़ावा दिया। 2001 में उनकी जयंती पर हर साल ट्रस्ट नवोदित नर्तकियों को छात्रवृत्ति प्रदान कर रहा है और ओडिसी नृत्य के क्षेत्र में उत्कृष्टता प्रदान करता है, ठीक है, इसको भी याद रखिएगा फ्रेंड्स, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं तो नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्रसिद्ध बृहदेश्वर मंदिर आपका डैश में स्थित है। तो कल जब आपका बृहदेश्वर मंदिर का आपका किसने बनवाया था ये पूछा गया था, तो हमने आपको पहले ही क्वेश्चन में ही शामिल कर दिया था कि तंजावुर का बृहदेश्वर मंदिर किसने बनवाया है, ठीक है। तो इससे आपको अनुमान लग गया होगा कि ये जो बृहदेश्वर मंदिर है आपका कहाँ है, तंजावुर तमिलनाडु में स्थित है, ठीक है। इसे राजराजेश्वर मंदिर, पेरू उदयवार कोविल मंदिर के नाम से भी जाना जाता है। इसके बाद हिंदू मंदिर है जो किस भगवान को समर्पित है, तो इसका राइट आंसर आपका भगवान शिव होगा। ये कावेरी कावेरी नदी के दक्षिण में दक्षिण तट पर स्थित है। तमिल शासक चोल राजा चोल प्रथम के द्वारा इसे बनवाया गया था, कल पूछा गया था। यूनेस्को की विरासत स्थल का हिस्सा है जो गंगा कुंड चोलपुरम और एताश्वर मंदिर के साथ महान जीवित चोल मंदिर के रूप में जाना जाता है। इसके अलावा दक्षिणा मेरू के नाम से जाना जाता है। ये चोल काल में द्रविड़ वास्तुकला का उदाहरण है, तो इसको भी याद रखिएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन जो पूछा गया वो पूछा गया कि निम्नलिखित में से कौन सा हिंदुस्तानी शास्त्रीय संगीत का प्रसिद्ध गायक है। चार ऑप्शन दिए गए थे जिसमें राइट आंसर शोभा शोभा मुदगल था, ठीक है। शोभा मुदगल हिंदुस्तानी शास्त्रीय संगीत की एक प्रसिद्ध गायिका है और इसको याद रखिएगा, उन्होंने हिंदुस्तानी शास्त्रीय संगीत, ठुमरी ख्याल और दादर संगीत में एक महान योगदान दिया है। इसके अलावा रीता गांगुली भारतीय शास्त्रीय कलाओं से संबंधित है, उन्हें दो हज़ार तीन में सम्मानित किया गया था। नैना देवी की बात करते हैं तो हिंदुस्तानी शास्त्रीय संगीत की प्रसिद्ध गायिका हैं। इसके बाद बात करते हैं वो अपने ठुमरी गायन के लिए विशेष रूप से जानी जाती है, उन्नीस सौ चौहत्तर में पद्मश्री से सम्मानित किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि दो हज़ार चौबीस में भारतीय गणराज्य में ब्रिटिश उच्चायुक्त नियुक्त किया गया है, तो इसका राइट आंसर आपका लिंडी कैमरून होगा। ये जो लिंडी कैमरून है भारतीय गणराज्य में ब्रिटिश उच्चायुक्त होने वाली ये आपकी पहली महिला है, ठीक है, तो इसको भी याद रखिएगा। सुश्री लिंडी कैमरून सीबी ओवई को श्री एलेक्स एलिजी सीएमजी के उत्तराधिकारी के रूप में भारतीय गणराज्य का ब्रिटिश उपायुक्त है जो कि आपका नियुक्त किया गया है, तो जो एक अन्य राजनयिक सेवा नियुक्त में स्थापित होगा, ठीक है, तो इसको भी याद रखिएगा। तो सुश्री लिंडी कैमरून सीबी, ठीक है, इसका राइट आंसर होगा। अगला है अगला है which company start A I for all initiative, तो इसका राइट आंसर आपका इंटेल होगा। इंटेल ने सीबीआई शिक्षा मंत्रालय के सहयोग से ए आई फॉर ऑल पहल शुरू की है। स्वशिक्षण कार्यक्रम पूरे भारत में ए आई जागरूकता। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कन्नौज के लिए त्रिपक्षीय संघर्ष निम्नलिखित में से किस किन सेनाओं के द्वारा लड़ा गया था? तो आप लोग को मालूम होगा त्रिपक्षीय संघर्ष हुआ था गुर्जर प्रतिहार और राष्ट्रकूट और पालवंश के बीच, ठीक है। तो इसमें से आपका पालवंश के विषय में पूछा जाता है कि पालवंश की ओर से किस शासक ने आपका हिस्सा लिया था या किस शासक ने कन्नौज पर कुछ पल के लिए शासन किया था, ठीक है। तो इस तरह का अगर कोई क्वेश्चन पूछा गया होगा पालवंश से रिलेटेड तो इसका राइट आंसर धर्मपाल होगा। बाकी त्रिपक्षीय संघर्ष आपका इन्हीं तीनों साम्राज्य या सेनाओं के बीच हुआ था। इसके अलावा 750 से 1000 ईस्वी के बीच उत्तर भारत दक्कन में कई शक्तिशाली समाज का उदय हुआ। पाल प्रतिहार राष्ट्रकूट सबसे प्रमुख थे। पाल शासक धर्मपाल और प्रतिहार शासक वत्सराज दोनों तनौज पर कन्नौज पर अधिकार स्थापित करने के लिए एक दूसरे से युद्ध किए। यद्यपि प्रतिहार शासक को विजय तो मिल गया, लेकिन जल्द ही वह राष्ट्रकूट शासक ध्रुव प्रथम से पराजित हो गया। इस बीच राष्ट्रकूट शासक को किन्हीं कारण से पुनः दक्कन की तरफ जाना पड़ा, जिसका लाभ पाल शासक धर्मपाल ने उठाया और धर्मपाल ने परिस्थिति का लाभ उठाते हुए कन्नौज पर अधिकार कर लिया, लेकिन जल्द ही उसकी विजय पराजय में बदल गई, अर्थात उसकी विजय अल्पकाल तक बनी रही। यही प्रश्न आपके एग्जाम में पूछा जाता है, तो इसको भी याद रखना है।
भारतीय संविधान को संविधान सभा के द्वारा कब अंगीकृत किया गया है, ये प्रश्न आपका आया था, तो इसका राइट आंसर आपका 26 जनवरी उन्नीस सौ उन्नीस सौ उनचास होगा, ठीक है। जो आपका संविधान, भारत का संविधान है वो आपका बनकर तैयार हो गया था 26 जनवरी उन्नीस सौ उनचास को ही। इसके अलावा ये लागू हुआ था आपका 26 जनवरी उन्नीस सौ पचास को, ठीक है। इसके पीछे एक कहानी है जो कि आप लोग को मालूम होगा। 26 जनवरी के दिन को यादगार दिन बनाना था।
इसके अलावा अगर आपसे पूछा जाता है कि भारतीय संविधान को हाथ से किसने लिखा है तो इसका राइट आंसर प्रेम बिहारी नारायण रायजादा होगा। इसके अलावा संविधान सभा की पहली बैठक हुआ था 9 दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस को। इसके अध्यक्ष बनाए गए थे सच्चिदानंद सिन्हा, जो कि आपके अस्थायी अध्यक्ष थे। अस्थायी अध्यक्ष की बात करते हैं तो आपके डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे। ग्यारह दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस को संविधान सभा के अस्थायी अध्यक्ष के रूप में चुना गया था। इसके अलावा संविधान सभा ने बाईस जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को राष्ट्रीय ध्वज को अपनाया था, इसको भी याद रखिएगा। जिस प्रकार आपका भारत के राष्ट्रीय राष्ट्रगीत राष्ट्रगान को चौबीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को, उसी प्रकार आपका राष्ट्रीय ध्वज को आपका बाईस जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को अपनाया गया था, ठीक है, इसको भी याद रखना है। और नेक्स्ट क्वेश्चन जो पूछा गया है वो पूछा गया कि दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के अनुसार आपका ये जो है निम्नलिखित में से कौन सा जिला है सबसे कम साक्षर जिला है, सबसे कम पूछा गया था। अभी लगता है सेकंड फर्स्ट शिफ्ट में आपका पूछा गया था सबसे ज़्यादा वाला, अभी पूछा गया सबसे कम वाला, तो राइट आंसर आपका अलीराजपुर होगा जो कि आपका मध्य प्रदेश में स्थित है। इसके अलावा सबसे कम ए, सबसे ज़्यादा वाला पूछा जाता है तो सबसे ज़्यादा आपका सेरछिप है, सेरछिप जिला है जो कि आपका कहाँ पड़ता है भाई, तो ये पड़ता है ये पड़ता आपका है मिजोरम में, तो उसको भी याद रखना है। इसके अलावा दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के अनुसार देश का साक्षरता दर आपका seventy four point zero four percent है, पुरुषों का eighty two point one four percent है, महिलाओं की साक्षरता दर sixty five point one four one four six percent है। इसके अलावा सबसे ज़्यादा साक्षरता दर केरल का है ninety three point nine one percent है। सबसे कम साक्षरता सबसे कम साक्षरता आपका बिहार का है, जो कि आपका आज के फर्स्ट शिफ्ट का क्वेश्चन आया था कि दो सबसे कम साक्षरता वाला राज्य का नाम बताना था, तो एक तो आपका बिहार sixty three point eight percent, दूसरा आपका अरुणाचल प्रदेश, वहाँ का साक्षरता दर सिक्सटी नाइन परसेंट है, ठीक है, तो इसको भी याद रखना है। इसके अलावा मिजोरम का सिरछिप भारत का सबसे अधिक साक्षर है, मध्य प्रदेश का अलीराजपुर भारत का सबसे कम साक्षर है। और भारत के केंद्र शासित प्रदेशों की बात करते हैं तो इसमें आपका लक्षद्वीप आता है, जहाँ का साक्षरता दर ninety one ninety one point eight five percent है, वहाँ का साक्षरता दर सबसे अधिक है केंद्र शासित प्रदेश में। वहीं पर केंद्र शासित प्रदेश की बात करते हैं तो सबसे कम साक्षरता दादर नगर हवेली का है seventy six point two four percent, ठीक है। हाँ, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ठुमरी की उत्पत्ति किस राज्य में हुआ था? राज्य नहीं पूछा गया था आपसे, में भी पूछा गया था ठुमरी का जो उत्पत्ति है किस शास्त्र, ठुमरी जो है आपका किस शास्त्र नेट से संबंधित है, तो राइट आंसर आपका कथक होगा। कथक भी आपका उत्तर प्रदेश का ही है, ठुमरी भी आपका उत्तर प्रदेश का ही है, ठीक है। तो ठुमरी की उत्पत्ति उत्तर प्रदेश के पूर्वी भाग में मुख्य रूप से लखनऊ और बनारस में अठारहवीं शताब्दी ईस्वी ईस्वी में हुआ था। इसका असर हीरो, कजरी और दादरा पर होता है। इसके अलावा ठुमरी गायन की एक रोमांटिक कामुक शैली है और इसे भारतीय शास्त्रीय संगीत का गीत भी कहा जाता है। इसके अलावा गीत रचना में प्रेम, जुदाई और भक्ति की होती है। इसके अलावा आपको क्या याद रखना है तो ठुमरी के तीन मुख्य घराना है, बनारस घराना है, लखनऊ घराना है, पटियाला घराना है। इसके अलावा ठुमरी गायक के गायिका को याद रखिएगा, बेगम अख्तर है, गौहर खान है, शोभा गुट्टू है, नूर जिसान है और परमा अत्रे है, ठीक है। तो ये जो शोभा जो गुट्टू है इनको ठुमरी का रानी भी कहा जाता है, इसको भी याद रखना है। नेक्स्ट है कि किस ग्रह पर सल्फ्यूरिक एसिड की उच्च साधन साधन साधारणता है, तो इसका राइट आंसर आपका शुक्र ग्रह हो जाएगा, ठीक है। शुक्र के वायुमंडल में सल्फ्यूरिक सल्फर युक्त यौगिक के
यौगिक के ऑक्सीकरण की मूल सल्फ्यूरिक एसिड की उच्च सांद्रता है। इसके अलावा शुक्र ग्रह पृथ्वी का सबसे नज़दीक ग्रह भी है और सबसे चमकीला है। शुक्र ग्रह को सांझ का तारा कहा जाता है, भोर का तारा कहा जाता है। इसके अलावा विल्ड प्लेनेट के नाम से जा, जाना जाता है। पृथ्वी का जुड़वा ग्रह के नाम से जाना जाता है। इसके अलावा शुक्र ग्रह सबसे गर्म भी है। इसके अलावा शुक्र पर पानी नहीं है और ऑक्सीजन भी नहीं है। इसके अलावा बुध, शुक्र, पृथ्वी और जो मंगल है ये चार ग्रह आपका स्थलीय है। बाकी ये चार बृहस्पति, शनि, वरुण, वरुण ये आपका गैसीय है। वरुण शून्य तापमान के मीथेन के वलयों से घिरा हुआ है, तो इसको भी याद रखिएगा। तो आपका वरुण इसका राइट आंसर होगा, मीथेन वाला पूछेगा तो। अगला है कि निम्न में से कौन सा देश दो हज़ार छब्बीस एशियाई खेलों की मेजबानी करेगा? तो जब दो हज़ार छब्बीस में एशियाई खेल की मेजबानी करेगा जापान, तो इसका राइट आंसर जापान होगा। खेल का आयोजन जापान के आइची प्रांत और इसका राजधानी शहर नागोया में किया जाएगा, ठीक है। जापान इससे पहले दो बार कर चुका है, उन्नीस सौ अंठावन में किया है, उन्नीस सौ चौरानवे में किया है, अंठावन में टोक्यो, चौरानवे में हिरोशिमा, ठीक है। इसके अलावा एशियाई खेल दो अठारह कहाँ हुआ है? जकार्ता में हुआ है, इंडोनेशिया में, ठीक है। और दो हज़ार बाईस का संस्करण आपका चिंग चीन में हांगझोउ में हुआ था, ठीक है। एशियाई खेलों को एशियाई के नाम से जाना जाता है और हर साल चार साल में आयोजित होता है। तो दो हज़ार बाईस में आयोजित हुआ, इसके बाद दो हज़ार छब्बीस में होगा, फिर दो हज़ार तीस में होगा। अगला है कि पैरा ओलंपिक 2020 स्वर्ण पदक विजेता कृष्णा नागर किस खेल से संबंधित है? तो राइट आंसर आपका पैरा बैडमिंटन होगा, ठीक है। कृष्णा नागर राजस्थान के एक भारतीय पैरा बैडमिंटन खिलाड़ी है और उन, उन्हें पैरा बैडमिंटन पुरुष एकल एस एच सिक्स में विश्व में नंबर दो स्थान दिया गया था। उन्होंने 2020 ग्रीष्मकालीन पैरालंपिक में स्वर्ण पदक है जो कि जीता है। इसके अलावा टोक्यो पैरालंपिक 2020 की बात करते हैं तो इसमें भारत ने टोटल 19 पदक अपने नाम किया था, जिसमें से पाँच पदक स्वर्ण था, आठ आपका रजत था और छः पदक आपका कांस्य पदक था, ठीक है। तो बारी बारी से हम लोग देखते हैं। सबसे पहले हम लोग देखते हैं भावना पटेल को। भावना पटेल जो कि दोस्तों आपका टेबल टेनिस खिलाड़ी हैं, ये आपका सिल्वर जीती हैं। निषाद कुमार याद रखिएगा, और T four seven high jump से संबंधित है। अवनी लखेरा आपका शूटिंग से संबंधित है, गोल्ड जीती हैं इन्होंने। जो जो गोल्ड जीता है उसको आप लोग याद कर लेना है। यहाँ पर हम गोल्ड को लाल कलर से यहाँ पर घेर देते हैं, ठीक है। आपको यहाँ पर याद कर लेना है क्योंकि आज गोल्ड के बारे में पूछा गया है तो कल भी पूछा जाएगा। पाँच गोल्ड जीता गया था, ठीक है। इसके अलावा आपको याद रखना है देवेंद्र झाझड़िया को, ये आपका जेवलिन थ्रो संबंधित है। सुंदर सिंह गुर्जर को, ये भी जेवलिन थ्रो से है। योगेश कथुनिया को, ये भी डिस्कस थ्रो से है। सुमित अंतल को याद रखिएगा, गोल्ड जीते हैं और आपका ये जेवलिन थ्रो संबंधित है। सिंहराज अदाना को याद रखिएगा, शूटिंग से संबंधित है। मरियप्पन थंगावेलू को टी फोर टू जंप से, शरद कुमार भी हाई जंप से, प्रवीण कुमार भी हाई जंप से। अवनी लखेरा को याद रखिएगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये आपका ब्रॉन्ज मेडल जीती है शूटिंग में। तो शूटिंग में जीतने वाली ब्रॉन्ज मेडल आपका ये पहली महिला है, अपनी पैरा ओलंपिक महिला है। अरविंदर सिंह को याद रखिएगा, आर्चरी संबंधित है। मनीष नरवाल को याद रखना है, गोल्ड जीते हैं एस एच वन पचास मीटर पिस्टल में। सिंह राज अधाना को याद रखिएगा। इसके अलावा आपका प्रमोद भगत को याद रखना है, मेन मेन सिंगल बैडमिंटन में गोल्ड जीते हैं। मनोज सरकार मेन सिंगल्स बैडमिंटन में भी गोल्ड ब्रॉन्ज जीता है। सोराज यतिराज को याद रखिएगा सिल्वर बैडमिंटन में। और आपको कृष्णा नागर को याद रखना, याद क्या रखना है, ये तो आपको ऑटोमेटिक याद रहेगा क्योंकि आज पूछा गया है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, पूछा गया कि राष्ट्रीय सुदूर संवेदन केंद्र एन आर एस यानी कि नेशनल रिमोट सेंसिंग सेंटर आपका कहाँ पर है? तो इसका राइट आंसर आपका हैदराबाद होगा। जो राष्ट्रीय सुदूर संवेदन केंद्र है ये आपका हैदराबाद तेलंगाना में स्थित है और भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन इसरो के प्राथमिक केंद्रों में से एक है। यह हवाई और उपग्रह स्रोतों से डेटा का प्रबंधन करता है, ठीक है। बाकी राष्ट्रीय डॉल्फिन अनुसंधान केंद्र पूछेगा तो पटना इसका राइट आंसर होगा। इसके अलावा प्रायोगिक खनिज विज्ञान पेट्रोलॉजी का राष्ट्रीय केंद्र पूछेगा तो इलाहाबाद होगा। केंद्रीय आलू अनुसंधान केंद्र पूछेगा तो शिमला इसका राइट आंसर होगा। अगला है give give plastic take plastic किस राज्य का पहला नहीं पहल है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर आपका जम्मू कश्मीर होगा। जम्मू कश्मीर जम्मू कश्मीर में एक जिला है अनंतनाग, वहाँ के पंचायतों ने ये, ये पहल को है जो कि पहल को शुरू किया था और इस योजना के तहत अगर कोई व्यक्ति बीस क्विंटल प्लास्टिक कचरा देता है तो उसे एक सोने का सिक्का है जो कि पंचायत के द्वारा दिया जाएगा और दिया भी गया है ऐसा, ठीक है। तो ये पहल जम्मू कश्मीर के अनंतनाग जिले में शुरू किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि गुलाम वंश ने गुलाम वंश के किस सम्राट ने जिले इलाही की उपाधि प्राप्त की थी? तो जिले इलाही की उपाधि प्राप्त की थी तो इसका राइट आंसर गयासुद्दीन बलबन होगा। गयासुद्दीन बलबन के द्वारा ही जिले इलाही की उपाधि है जो कि प्राप्त किया गया था। गयासुद्दीन बलबन दिल्ली सल्तनत में एक वंश था, बारह सौ पैंसठ से बारह सौ सतासी तक शासन किया था। इसके अलावा जिले इलाही का उपाधि मिली थी जिसका अर्थ होता है ईश्वर की छाया, ठीक है। तो इसको भी याद रखिएगा। बलबन से एक प्रश्न कल भी आया था, रो एवं रक्त की नीति, लौह एवं रक्त की नीति किसने शुरू किया था? तो लोह रक्त की नीति भी बलबन ने किया किया था। इसके अलावा तुर्क के चहलगानी की जो समाप्ति था, चहलगानी का जिसे इल्तुतमिश के द्वारा शुरू किया गया था उसे बलबन ने ही खत्म किया था भाई, ठीक है। तो इसको भी याद रखना है। बाकी सिजदा और पेबोस प्रथा का भी सिजदा और पेबोस प्रथा का भी शुरुआत बलबन ने ही किया था, ठीक है। और क्या याद रखिएगा, याद रखिएगा मंगोल का आक्रमण का भी मुकाबला भी किया था इसने, ठीक है। अगला है कि ईश्वर चंद्र विद्यासागर से संबंधित आया, आया था कि हिंदू विधवा पुनर्विवाह अधिनियम जो पारित हुआ था सोलह जुलाई अठारह सौ छप्पन को, किसके प्रयासों से पारित हुआ भाई? तो ईश्वर चंद्र विद्यासागर इसका राइट आंसर होगा। ये अधिनियम है तो इस आपका इस अधिनियम के नाम से जाना जाता है कि ईस्ट इंडिया कंपनी के अधिकार क्षेत्र में आने वाले सभी क्षेत्रों में हिंदू विधवाओं के पुनर्विवाह को वैध बना दिया था इकतीस दिसंबर सोलह सौ को, ठीक है, वैध बना दिया था, इसको भी याद रखिएगा। इसके अलावा इकतीस दिसंबर सोलह सौ ईस्वी को ईस्ट इंडिया कंपनी का स्थापना स्थापना होता है भारत में। और जब आपका यह अधिनियम पारित हुआ था भाई तो उस समय आपको बता दें कि उस समय आपके गवर्नर जनरल हुआ करते थे लॉर्ड कैनिंग, तो इसका राइट आंसर होगा लॉर्ड कैनिंग। इसके अलावा अधिनियम समाज सुधारक ईश्वर चंद्र विद्यासागर के अथक प्रयासों के कारण है जो कि आपका लागू हुआ था, ठीक है। अगला है महात्मा गांधी का जन्म कहाँ कब हुआ, सॉरी कहाँ हुआ था पूछा गया था, तो राइट आंसर पोरबंदर होगा। पोरबंदर कहाँ पड़ता है? गुजरात में पड़ता है। और कब हुआ था? तो अठारह सौ उनहत्तर में हुआ था। कब हुआ था? दो अक्टूबर को हुआ था। कल पूछा गया कि अंतर्राष्ट्रीय जो अहिंसा जो दिवस है वह किसके जन्म दिवस के याद मनाया जाता है? तो दो अक्टूबर के दो अक्टूबर को ही मनाया जाता है और महात्मा गांधी का ही जन्म हुआ था इस दिन। इसके अलावा आपका 1917 को याद रखिएगा चंपारण सत्याग्रह गांधी जी का पहला सत्याग्रह था। इसके अलावा 1915 को याद रखिएगा गांधी जी दक्षिण अफ्रीका से भारत वापस वापस लौटे थे। नाइनटी नाइनटी एटीन नाइन्टी थ्री को याद रखिएगा दक्षिण अफ्रीका गए थे। इसके बाद आपको क्या याद रखना है, तो याद रखना है आपको नाइनटी एट्टी याद रखना है, अहमदाबाद मिल आंदोलन, खेड़ा सत्याग्रह हुआ था। 1920 को याद रखिएगा असहयोग आंदोलन शुरू हुआ था। इसके अलावा 1930 को याद रखिएगा सविनय अवज्ञा आंदोलन शुरू हुआ था, दांडी मार्च शुरू हुआ था, ठीक है। 1942 याद रखिएगा भारत छोड़ो आंदोलन आपका शुरू हुआ था और भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान गांधी जी ने एक नारा दिया था करो और मरो का, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है और आपके एग्जाम में पूछा जाता है, तो इसको भी याद रखिएगा। 1948 को याद रखिएगा गांधी जी का हत्या कर दिया जाता है 30 जनवरी को, उस दिन हम लोग शहीद दिवस मनाते हैं, ठीक है। तो इन सभी को याद रखिएगा डेट को। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया कि दो हज़ार दो, दो हज़ार दस राष्ट्रमंडल खेल में पचपन के जी महिला कुश्ती में स्वर्ण पदक किसने जीता था? तो ये इसका राइट आंसर गीता फोगाट होगा। और राष्ट्रमंडल खेलों में स्वर्ण पदक जीतने वाली ये पहली महिला थी गीता फोगाट, ठीक है। ये प्रश्न आपका रिपीट हुआ है, पहले भी पूछा जा चुका है, इसलिए बोलते हैं बार बार आप जो पीडीएफ आपको भेजा जाता है वो पढ़िए, फ्री ऑफ कॉस्ट दिया जाता है, उसमें भी सारे फैक्ट्स आपको दिए जाते हैं और जो पेड दिया जाता है उसका तो कुछ कहना ही नहीं है। अगर वो आप पढ़ लेते हैं तो ये सब क्वेश्चन तो आपको आँख मूंद के भी कर लेते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि नागरिक उड्डयन मंत्री कौन है मार्च 2024 तक, ठीक है। तो मार्च 2024 तक आपका नागरिक उड्डयन मंत्री था ज्योतिरादित्य सिंधिया, ठीक है। ज्योतिरादित्य सिंधिया इसका राइट आंसर होगा। लेकिन वर्तमान में आप लोग को मालूम होगा कि चुनाव हुआ और चुनाव जब होता है तब तब आपका जो मंत्रिमंडल होता है वो सभी चेंज होता है। तो देखिए कि केंद्रीय नागरिक जो उड्डयन मंत्रालय था उसका भी मंत्री आपको चेंज हुआ है और नए मंत्री बने हैं राम मोहन नायडू, जो कि टीडीपी के आपके हैं। टीडीपी एक पार्टी है जो कि आंध्र प्रदेश से संबंधित है और आंध्र प्रदेश में इसी पार्टी का आपका सरकार है, जहाँ के मुख्यमंत्री है चंद्रबाबू नायडू, ठीक है। तो उसको भी याद रखना है। तो नए के बने हैं तो जून 2024 से याद रखना है कि राम मोहन नायडू आपके यहाँ के क्या बने हैं भाई, तो मंत्री बने हैं और क्या। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया वर्तमान में यूपीएससी के अध्यक्ष कौन है, तो उसका राइट आंसर क्या होगा, तो इसका राइट आंसर होगा डॉक्टर मनोज सोनी। यूपीएससी का फुल फॉर्म भी याद रखिएगा, यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन इसका फुल फॉर्म होता है। और नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, ये देखिए ये क्वेश्चन पूछा नहीं गया था, हम पहले आपको बताते हैं, ठीक है। ये गलती से ऐड हो गया है लेकिन याद कर लीजिएगा, क्या पता पूछ दिया जाए, ठीक है। तो 2026 विश्व एथलेटिक्स क्रॉस कंट्री चैंपियनशिप किस देश में आयोजित होगा, तो राइट आंसर फ्लो फ्लोरिडा होगा, ठीक है। फ्लोरिडा में 10 जनवरी को यह फ्लोरिडा के तलहासी में आयोजित होने जा रहा है और यह अप्पलाची क्षेत्रीय पार्क में आयोजित किया जाएगा, ठीक है। पूछा नहीं गया था, बस यूँ ही ऐड कर दिए।